Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए भारतीय अर्थव्यवस्था, जो कि Ramesh Singh जी के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है। आज इसी क्रम में आपका यहाँ पर अध्याय अठारहवां है। यहाँ पर हम भारत में लोक वित्त के बारे में जानेंगे। देखिए, आज का चैप्टर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये जान लीजिए आपका, देखिए हर साल बजट आता है तो बजट के टाइम पर आपको बहुत सारे शब्द सुनने को मिलते होंगे। अगर आप ये चैप्टर अगर ढंग से नहीं पढ़ेंगे तो वास्तविकता ये है कि आपको आने वाले बजट में या जो भी बजट आप सुन चुके हैं उसमें से कुछ भी समझ में आने वाला नहीं है। तो इसको आपको जो है अच्छे से तैयार करना है, अच्छे से समझना है इसकी अवधारणा को कि क्या होता है बजट से जुड़े हुए जुड़े हुए जो भी शब्द हैं, जो भी उनकी जो शब्दावलियाँ हैं उनको क्लियर करना है आपको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। सबसे पहले बात करते हैं इस चैप्टर की। देखिए, वित्त को यहाँ पर इसे अंग्रेजी में फाइनेंस कहते हैं। वित्त को हम यहाँ पर जो फाइनेंस कहा जाता है अंग्रेजी में। तो थोड़ा सा हम इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आपको जो वित्त है यानी फाइनेंस और इकोनॉमी, इसको इसके बारे में डिफरेंस हम आपको बता देते हैं कि फाइनेंस और इकोनॉमी क्या होती है। कई बार आपने सुना होगा कि फाइनेंशियली सपोर्ट कर देता है वो हमें, इकोनॉमिकली सपोर्ट कर देता है हमें। तो इनका मतलब क्या है, इनका अर्थ शब्दों में अंतर क्या है, ये हमें जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए, फाइनेंस की जब बात होती है तो यहाँ पर रुपयों के लेन देन की बात होती है। अब इन फ्यूचर में आप क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे उससे इसका कोई कंसर्न नहीं होता है कि भाई आप फ्यूचर में कहीं इन्वेस्ट करेंगे या अपना कोई भी बीमा वगैरह लेंगे, पॉलिसी लेंगे, फ्यूचर के लिए आप जो है मकान बनवाने के लिए कुछ सेविंग करेंगे, बच्चों को पढ़ाई के लिए कुछ सेविंग करेंगे, इससे इसका कोई लेना देना नहीं है। केवल आपका जो लेन देन है, यानी आपको आपके हाथ में पैसा आया, अब आपने पैसा उसको तत्काल खर्च कर दिया या फिर बचा के रखा, वो आप पर निर्भर करता है। लेकिन ये जो पैसे का लेन देन है ये वास्तविकता ही फाइनेंस में आ जाती है। इकोनॉमिक क्या हो जाती है? देखिए, इकोनॉमी का मतलब ये होता है कि आप पूरा उसका प्लान करें कि भाई हमें करना क्या है। मान लीजिए हमारी जो सैलरी है पचास हज़ार रुपये महीने में सैलरी मिल रही है, तो इसमें हमें कितना जो है इस महीने में अपना खर्चा निकालना है, यानी अपने घर का जो खर्चा है जो भी हमारा होता है उस पर कितना खर्च करना है, बच्चों की फीस वगैरह कितनी भरनी है, फ्यूचर के लिए सेविंग कितनी करनी है, और आने वाले दस सालों में हमें अपना जो कितना पैसा जो है यहाँ पर इकट्ठा करना है ताकि हम जो नया घर खरीद पाएँ, अपने बच्चों की शादी ब्याह कर पाएँ। तो हमने पूरा अपना एक इकोनॉमिक अपना जो है अपना स्ट्रक्चर तैयार किया, यानी कि हमने पूरा एक इकोनॉमिक मॉडल तैयार किया अपना अपने फ्यूचर का। तो ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर भी होता है। फाइनेंस जो है वो इकोनॉमी के भीतर आ जाता है और इकोनॉमी में आपने जानते होंगे गवर्नमेंट क्या होती है, कानून बनाती है, तमाम तरह के रूल्स रेगुलेशन बनाती है, बहुत सारी प्रक्रियाएं चलती हैं। फाइनेंस इसका एक छोटा सा पार्ट है, ठीक है। तो फाइनेंस समझ गए होंगे आप आप कि फाइनेंस और इकोनॉमी में क्या अंतर है। कई बार आप कहते हैं नहीं फाइनेंस हम, हम फाइनेंशियल सपोर्ट कर रहे हैं उसे, इकोनॉमिकली सपोर्ट कर रहे हैं इसे, तो इनका डिफरेंस क्या है, हम इकोनॉमिकली क्यों बोल जाते हैं जबकि हमें फाइनेंशियली बोलना चाहिए। फाइनेंशियल का मतलब ये है कि आपने जो उसको पैसे तत्काल भुगतान किए हैं, पैसे जो पकड़ाए हैं, वो फाइनेंशियल सपोर्ट हो गया। इकोनॉमिक का मतलब ये क्या हो गया कि अगर आप उसके पूरे पूरे फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं, यानी एक पिता अपने बच्चे के फ्यूचर के बारे में सोचता है कि भाई बच्चे के लिए हमें क्या क्या सेविंग करनी है, घर बनवाना है, शादी करवानी है, उसका वो इकोनॉमिक सपोर्ट हो गया। तो I hope आपके मन में ये जो कॉमन सी बातें हैं क्लियर हो गई होंगी। और बताने का मेरा उद्देश्य ये था क्योंकि कई बार इंटरव्यू में जो छोटी-छोटी बारीक बातें होती हैं वो आपको उलझा देती हैं और इसलिए इन्हें समझना बड़ा जो है आवश्यक है। तो सबसे पहले बात करते हैं लोक वित्त की, यानी कि फाइनेंस की। लोक वित्त वास्तव में एक विस्तृत विषय है जिसमें वे सभी मामले आते हैं जो लोकधन यानी पब्लिक मनी, क्योंकि यहाँ पर लोक वित्त क्योंकि देश के संदर्भ में बात हो रही है तो पूरा पब्लिक मनी की बात होगी, इनसे जुड़े हुए हैं। जैसे सरकार द्वारा प्राप्त किया गया पैसा, खर्च किया गया, उधार लिया गया या फिर छापी गई मुद्रा, ये सब चीज़ें यहाँ पर आपकी लोक वित्त में आ जाती हैं, यानी पब्लिक मनी में आ जाती हैं। लोक वित्त अथवा इसको सरकारी वित्त, अब यहाँ पर इसको जो है लोक अर्थशास्त्र भी कहा जाता है, यानी अब वर्तमान में इसको पब्लिक इकोनॉमिक्स भी कहा जाने लगा है। यहाँ पर बताया गया है कि इस विषय में सिर्फ इस बात की चर्चा नहीं की जाती कि देश के कितने संसाधन का उपयोग सरकार जो है अपने लिए करेगी, बल्कि धन का उपयोग करने की कार्यक्षमता पर भी बल दिया जाता है। यानी कि पूरी तरह से आप मान लें तो यहाँ पर ये पैसा आ कहाँ से रहा है? संसाधनों से ही तो पैसा आ रहा है, संसाधनों से ही तो आप अर्जन कर रहे हैं। तो यहाँ पर डिपेंड ये करता है कि आप कितने संसाधन का उपयोग सरकार अपने लिए करेगी, बल्कि ये भी ध्यान दिया जाता है कि उनकी जो कार्य क्षमता है क्या उतना हम यहाँ पर उपभोग कर पा रहे हैं, उतना उपयोग कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। मान लीजिए हमारे पास एक लाख चालीस, यानी सॉरी एक लाख चालीस हज़ार बोल रहा हूँ मैं, यानी कि हमारे पास लगभग 140 करोड़ की जो पॉपुलेशन है, क्या उसके अनुरूप हमें यहाँ पर रिजल्ट मिल रहा है? नहीं मिल रहा है, यकीनन नहीं मिल रहा है। आज भी हमारे यहाँ जो है बेरोजगारी एक गंभीर समस्या बनी हुई है, गरीबी एक गंभीर समस्या बनी हुई है, कुपोषण भी बना हुआ है। तो ये सारी समस्याएं जब तक दूर नहीं होंगी तब तक हम इतने बड़े कार्यबल को यहाँ पर हम कह सकते हैं एक एक्टिव कार्यबल नहीं बना पाएंगे। यानी इतने बड़े हमारे जो कह सकते हैं भारतीय विशाल जनसंख्या है, इसको हम वास्तविक जो कार्य कार्यबल है या फिर जो भी हम चाहते हैं हमारी इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए जो हमें कार्यबल की आवश्यकता है उसको तभी हम तैयार कर पाएंगे जब हम इनमें इन्वेस्ट करेंगे। इन्वेस्ट कैसे होगा? शिक्षा के माध्यम से, स्वास्थ्य सेवाओं के माध्यम से। तो यहाँ पर वही चीज़ें हैं, ये हमारे लिए संसाधन बन सकते हैं, मानव संसाधन बन सकते हैं। जैसे जापान का एग्जाम्पल है, जापान के पास कोई खनिज संसाधन नहीं थे, उसने वही किया, अपने जो नागरिक हैं उनको उच्च दक्षता, उच्च कौशल जो है यहाँ पर अर्जित करवाए, तो उसके आधार पर वो आज जो है टॉप लेवल की इकोनॉमी बन गया वर्ल्ड में। तो ये सब चीज़ें हैं। लोक वित्त की जो अवधारणा है इसका उल्लेख आपके प्राचीन ऐतिहासिक पुस्तक जो है कौटिल्य कृत जो अर्थशास्त्र है यहाँ पर भी किया गया है। इसमें इसमें राजकोषीय राजस्व के स्रोत, लेखा लेखा परीक्षण यानी वही कैग वाला जो होता है, कंट्रोलर ऑडिटर जनरल जो होता है लेखा परीक्षण वाला, तो इसका भी विस्तार इसमें किया गया है। अगर हम देखा जाए तो हमारे यहाँ बहुत सारी अवधारणाएं, जैसे कई लोग कहते हैं कि जो संविधान है कॉपी किया है, कॉपी पेस्ट किया गया, ऐसा नहीं है। हमारे जो पुराने ग्रंथ हैं, एंसाइंट टेक्स्ट है, वहाँ से भी बहुत सारी चीज़ें ली गई हैं। तो ये इस बात का ये यहाँ पर एग्जाम्पल आपके सामने रखा गया है कि लोक वित्त की अवधारणा हमने पूरी तरह से कहीं बाहर से नहीं ली है, बल्कि हमारे पुराने ग्रंथों में भी ये मौजूद था। अब बात करते हैं यहाँ पर जो पब्लिक फाइनेंस है इसकी आवश्यकता क्या पड़ी, सरकार को हैंडल करने की जरूरत क्यों पड़ी।
तो शुरुआत में तो आपको पता होगा, शुरुआत में जो इकोनॉमी थी वो फ्री हैंड चलती थी, यानी इसमें किसी का हस्तक्षेप नहीं होता था, पूरा बाजार इकोनॉमी थी, बाजार तय करता था क्या मूल्य रहेगा, कितना मूल्य रहेगा, पूरा बाजार तय करता था। लेकिन 1930 की जो महामंदी आई, 1930 की जो महामंदी आई, उसके बाद दुनिया भर के जो भी चिंतक हैं, जो भी अर्थशास्त्री हैं, उन्होंने इस बात पर बल दिया है कि राज्य का हस्तक्षेप यहाँ पर होना ही चाहिए। खास करके जॉन मेनार्ड कीन्स हैं, तो उन्होंने भी इस बात पर बल दिया है कि राज्य का हस्तक्षेप होना ही चाहिए। उसके बाद द्वितीय विश्व युद्ध स्टार्ट हो गया। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भी यहाँ पर आप देखेंगे फिर भी यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो भूमिका मानी जाने लगी वो सरकार की मानी जाने लगी है। यानी सभी अर्थशास्त्रियों ने, सभी जो भी समाजशास्त्री हैं, अर्थशास्त्री हैं या जो जो अपने देशों से जुड़े हुए नेता हैं, उन सबका मानना यही था कि अर्थव्यवस्था का अगर हमें विकास करना है तो इसका सरकार का जहाँ पर हस्तक्षेप होना ही चाहिए, पूरी तरह से इसे बाजार के अधीन नहीं छोड़ना चाहिए। तो तभी से ये सारे टॉपिक जो हैं, यानी खास करके ये जो आपके आप देख रहे हैं पब्लिक फाइनेंस वाले टॉपिक, ये और ज़्यादा चर्चा में आ गए हैं और, और ज़्यादा इन पर फोकस दिया जाने लगा है। बात करते हैं बजट। बजट बड़ा आम शब्द है, आपने सुना होगा बजट कि भाई बजट पास हो रहा है, पता नहीं आम आदमी को क्या मिलेगा, गरीब को क्या मिलेगा, तो ये सबके मन में चलता है। आप लोग सुनते होंगे कि बजट में कुछ भी नहीं है इस बार, बिल्कुल लुट गए, बर्बाद हो गए। तो पहले जान लेते हैं बजट होता क्या है। तो किसी भी अर्थव्यवस्था में सरकार के आगामी वर्ष के आय और व्यय के ब्यौरे को बजट कहते हैं। यानी कि हम कह सकते हैं जो वार्षिक वित्तीय जो भी ब्यौरा होता है, यानी पूरी एक साल का मान के चलते हैं। यहाँ पर एक साल का पूरा हमारा जो भी जो भी है, पूरे एक साल में हमें कितना खर्च करना है, कितना हमें सेविंग्स करनी है, कितना भुगतान करना है, ये सब चीज़ें जो होती हैं बजट में रखी जाती हैं। यानी आप पूरा एक साल का जो है अपना तय करते हैं कि भाई हमारा एस्टीमेट में एक लाख करोड़ रुपया रखना है पूरे भारत की जनता के जनता के लिए। हम एक बहुत छोटा एग्जाम्पल ले रहे हैं, वैसे तो बहुत बड़ी संख्या होती है, लेकिन यहाँ पर भाई ये पूरा बताया जाता है कि इतना इस मद में खर्च करना है, स्वास्थ्य पे इतना करना है, हमें इंफ्रास्ट्रक्चर पे इतना करना है, जो है पब्लिक सर्विसेज पे इतना करना है, यानी सब पूरा यहाँ पे बताया जाता है। तो पूरा एक वार्षिक वित्तीय वितरण होता है। लेकिन बजट शब्द का आम भाषा में हम उपयोग सरकार के आगामी वर्ष के आय व्यय के ब्यौरे के रूप में करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो है, ये शब्द का प्रयोग निजी कंपनियां भी करती हैं, कॉर्पोरेशन भी करते हैं, यानी कि निजी कंपनियां वगैरह भी होती हैं, उन्हें भी अपना एक बजट लेकर चलना पड़ता है कि हमारे पास इतना बजट है इस साल के लिए, इस बजट में अपनी कितनी मशीनरी यहाँ पर स्थापित करनी है, कितने नए प्लांट लगाने हैं, कहाँ कहाँ पर नई फ्रेंचाइज खोलनी है, अपनी ब्रांच खोलनी है, तो वो भी डिसाइड करते हैं। बजट शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? देखिए बजट जो है वो फ्रांसीसी शब्द है आपका बुगे, इससे बना है। इसका अर्थ होता है चमड़े का बैग। तो ब्रिटेन में जो 18वीं सदी के मध्य में इस तरह के बैग से सरकारी आय और व्यय के ब्यौरों के दस्तावेजों को निकालकर संसद में प्रस्तुत किया जाता था, तो वहीं से ये बजट जो शब्द है वो प्रचलन में आ गया है। थोड़ा इसका संवैधानिक अपने यहाँ देख लेते हैं, संवैधानिक रूप से हमारे यहाँ कौन से अनुच्छेद में इसका वर्णन है। तो भारत में इस ब्यौरे का प्रावधान जो है संविधान के अनुच्छेद 112 में किया गया है, जिसे केंद्रीय या संघीय बजट इसे कहते हैं। ठीक इसी प्रकार से राज्यों का भी अपना बजट होता है, यानी ये तो हमारे पूरे देश के लिए बजट है, और स्पेशली जो जो राज्य होते हैं वो भी अपना एक बजट बनाते हैं कि कितना हमें किस मद में खर्च करना है, कौन सी योजना के लिए खर्च करना है, तो उनके लिए अलग अनुच्छेद है। तो यहाँ पर आप केंद्रीय या संघीय बजट की बात करें तो अनुच्छेद 112 के तहत ये लाया जाता है।
बजट के आंकड़े, थोड़ा सा हम इनके आंकड़ों के बारे में जान लेते हैं कि बजट के कौन कौन से आंकड़े होते हैं। देखिए, केंद्रीय बजट में अर्थव्यवस्था के प्रत्येक क्षेत्र या उपक्षेत्र के लिए आंकड़ों के तीन समूह होते हैं और तीन समूह से आंकड़े यहाँ पर जुटाए जाते हैं। सबसे पहला है पिछले साल के वास्तविक आंकड़े। थोड़ा सा हम अपने यहाँ पर एक जोड़ देंगे, पिछले साल के आंकड़े कौन से हुए। आपको पता होना चाहिए कि हमारे यहाँ, हमारे देश में जो बजट होता है, यानी अगर हम बजट की बात करें अपने देश में, तो हमारे यहाँ जो बजट आता है वो मोस्टली फरवरी में आता है। यानी फर्स्ट फेब को हमारे यहाँ बजट जो है जारी करने का रिवाज बन गया है कि एक फरवरी को बजट आएगा। अब मान लीजिए 2021 का ले लेते हैं, सॉरी 2021 क्यों, 2022 में आ जाते हैं, 2022 में आ जाते हैं, यानी एक फरवरी 2022 का सीन है और यहाँ पे बजट लाया गया है सेशन 2022 और 23 के लिए, ठीक है, 2022 और 23 के लिए। तो एक कॉमन सेंस सोचने वाली बात यह है, क्योंकि ये तो आपका भी वित्तीय वर्ष चल रहा है, यानी वर्तमान में हम लेकर आए हैं, प्रपोजल है, अगले साल का प्रपोजल है। तो यहाँ पर जो पिछले साल के आंकड़े हुए, यानी कि जो अभी आप जो इसमें यहाँ पर प्रेषित कर रहे हैं, जो भी यहाँ पर आप बजट रख रहे हैं, जो भी अगले साल का, वो 2020-21 में रख रहे हैं, यानी 2020-21 का सेशन पूरा नहीं हुआ है और आपने 2020-21 के सेशन में ही एक फरवरी को 2022-23 का की रूपरेखा यहाँ पर बना दी, सॉरी इक्कीस यहाँ पर जो था यहाँ पर 20-21 ही आएगा, ठीक है, तो आपने 22-23 की रूपरेखा बना दी। अब यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा बैक में जाएं तो इसका एक साल का पिछला वाला कौन सा होगा, एक साल का पिछला होगा इसका 2019-20, 2019-20। तो यहाँ पर वही है, यानी कि यहाँ पर पिछले साल के वास्तविक आंकड़े में यही आ, यही आता है। यहाँ पिछले साल का अर्थ उस साल से एक साल पहले है जिसका बजट पेश किया जा रहा है। यानी कि एक तो ये आपकी वर्तमान साल चल रही है, वर्तमान साल के आंकड़े तो आपको मिलेंगे नहीं, वर्तमान साल के आंकड़े जो अभी क्लियर हुए नहीं है, तो हम क्या करते हैं इससे पूर्व के आंकड़े उठा लेते हैं, इन 2019-20 के आंकड़े यहाँ पर उठाएंगे। एक एग्जाम्पल भी हम आपके सामने यहाँ पर दे रहे हैं एग्जाम्पल कि यहाँ आप देख रहे होंगे कि मान लें साल 2019-20 का बजट पेश किया गया है और इसमें साल 2017-18 के अंतिम और वास्तविक आंकड़े दिए जाएंगे। क्योंकि आप देखेंगे 2018-19 में तो बजट लाया ही गया है, 2018-19 में बजट लाया गया है एक फरवरी को, और 2018-19 अपना सेशन अभी पूरा नहीं किया है इसने, तो 2018-19 के हमें वास्तविक आंकड़े नहीं मिलेंगे, इसलिए हम क्या करते हैं एक साल पीछे चले जाते हैं और 17-18 के आंकड़े यहाँ पर उठा लेते हैं। आंकड़ों के बाद हम या तो ए लिख लेते हैं या फिर यानी इसका अर्थ वास्तविक या अंतिम आंकड़ा होता है, या फिर कुछ नहीं लिखते हैं। भारत में इसके आगे कुछ नहीं लिखने का प्रावधान है, यानी हमारा जो प्रीवियस वास्तविक वास्तविक आंकड़ा होता है उसके आगे कुछ भी नहीं लिखा जाता है। वर्तमान वर्ष के अस्थायी आंकड़े, वर्तमान वर्ष यानी कि जिस साल में हम अगले साल का बजट प्रपोज कर रहे हैं, यानी कि मान लीजिए हम 2021-20 वाला जो, सॉरी 2020-21 वाला जो सेशन है और इस 20-21 के सेशन में अगर हम 21-22 का बजट रख रहे हैं तो यहाँ पर वही बताया गया है कि चूंकि 2019-20 का बजट वित्त वर्ष 2018-19 के अंत में प्रस्तुत किया जा रहा है, इसलिए यह इस साल के अस्थायी अनुमान उपलब्ध करवाता है। यानी कि ये अस्थायी अनुमान है, यहाँ पे कन्फर्म नहीं है, क्योंकि यहाँ एक्चुअली बात यह है क्योंकि अंतिम वर्ष चल रहा है और अंतिम वर्ष अभी खत्म नहीं हुआ है, तब तक हम बजट लेकर आ गए हैं, फरवरी में लेकर आ गए हैं बजट, अभी पूरा वित्तीय वर्ष आपका जो पूरा साल है वो खत्म नहीं हुआ है। तो बात वही आ जाती है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये आंकड़े जो होते हैं इन्हें प्रेजेंट एस्टीमेट कहा जाता है, पीई, प्रेजेंट एस्टीमेट। आने वाले वर्ष के लिए बजटीय अनुमान, यानी कि यहाँ आने वाले वर्ष का अर्थ क्या है, जिस वर्ष के लिए आप बजट पेश करना चाह रहे हैं, जैसे 2019-20 के लिए हमने पेश किया तो उस साल के अगले साल से है यहाँ पर जिसमें बजट पेश किया जा रहा है, और वह साल जिसके लिए बजट पेश किया जा रहा है यानी कि 2019-20 यहाँ पे वित्त वर्ष बन जाएगा। इसको जो है बजटरी एस्टीमेट कहा जाता है, बीई कहा जाता है, और बीई चिन्ह के साथ इसे कह सकते हैं हम दर्शाया जाता है, यानी इसे संबंधित आंकड़ों के साथ कोष्टक में बीई चिन्ह के साथ इसे दर्शाया जाता है। इसके अलावा कुछ और भी वर्ड आ जाते हैं आपके, कुछ और भी शब्द आ जाते हैं। सरकार के आर्थिक दस्तावेजों में कई और आंकड़े देखने को मिलते हैं। यहाँ पर इस तरह के तीन प्रकार के आंकड़े और देखने को मिलते हैं। संशोधित अनुमान, रिवाइज्ड एस्टीमेट, आरई जिसे कहते हैं। तो संशोधित आकलन जो होता है होता है आपका मूलतः बजट के आकलन, यानी जो बजटरी एस्टीमेट है या फिर अस्थायी आंकड़े हैं, यानी प्रेजेंट एस्टीमेट, वास्तविक आंकड़े जो होते हैं, इनका वर्तमान आकलन होता है। यह वर्तमान की स्थिति को दर्शाता है और ये अंतरिम आंकड़े हैं। देखिए अंतरिम का मतलब क्या है कि जब तक कोई स्थायी आंकड़े ना आ जाएं तब तक हमारे यही आंकड़े रहेंगे, यानी जब तक कोई स्थायी आंकड़े, क्योंकि ये आंकड़ों की गणना की जा रही होती है तो एक अनुमानित लगा लेते हैं कि भाई ये ये आंकड़े रहेंगे, तो जब तक फाइनली आंकड़े ना आ जाए तब तक हमारे यही आंकड़े चलेंगे, तो इसलिए अंतरिम लगाया जाता है यहाँ पर। इसके बाद आता है द्रुत अनुमान, क्विक एस्टीमेट। द्रुत अनुमान एक तरह का संशोधित आकलन है जो अधिक नवीनतम स्थिति को दर्शाता है और कुछ क्षेत्रों उपक्षेत्रों के भविष्य में अनुमानों को दिखाने के लिए उपयोग उपयोगी है। यानी यहाँ पर कुछ पर्टिकुलर सेक्टर को हम फोकस कर लेते हैं और उनके बारे में एनालिसिस करते हैं और वो पूरा प्रकाशित करते हैं, तो इसे क्विक एस्टीमेट कहते हैं। और ये भी अंतरिम आंकड़ों पर आधारित है क्योंकि वर्तमान समय का ही यहाँ पर हो रहा है मूल्यांकन, तो वर्तमान समय अभी पूरा हुआ नहीं है, तो इस वजह से यहाँ पर भी ये अंतरिम आंकड़े ही हैं। अग्रिम अनुमान यानी एडवांस एस्टीमेट। अग्रिम आकलन एक तरह का जो है तात्कालिक आकलन है जो अंतरिम चरण यानी जब आंकड़ों को एकत्रित किया जाता है इससे पहले ये किया जाता है, यानी इससे पहले हमें अनुमान लगाना है आगे का कि आगे क्या होगा, और ये भी एक तरह के अंतरिम आंकड़े हैं। तो कुछ और भी शब्दावलियां थी वो आपने देख ली हैं। अब यहाँ पर जो बात स्टार्ट होती है ये विकासात्मक और गैर विकासात्मक व्यय से स्टार्ट होती है, यानी developmental and non developmental expenditure. ये क्या होता है? देखिए सरकार जो भी खर्चा करती है, सरकार जो भी जनता के लिए योजनाएं बनाती है और उस योजनाओं पर जितने भी पैसे की आवश्यकता होती है उसका जो खर्चा करती है, तो उसके बारे में बताया गया है कि सरकार द्वारा उठाए गए खर्च को यहाँ पर दो भागों में बांटा जाता है।
कौन कौन से दो भाग हैं? वे सभी व्यय जो प्रकृति से उत्पादनकारी होते हैं विकासात्मक व्यय कहला, कहलाते हैं। उत्पादनकारी का मतलब क्या है कि नए उपक्रम स्थापित करवाना, कोई कंपनी कारखाना बनाना जिनसे सरकार को लाभ हो, सरकार को आय अर्जन हो, तो उन्हें विकासात्मक माना जाता है। जैसे कारखाने हुए, बांध हुआ, पुल, सड़क, रेलवे इत्यादि, तो इन पर खर्च जो किया जाएगा ये सभी इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि सरकार को इन सबसे फायदा होता है। भाई ये सब चीज़ें अगर हम बनाएंगे, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करेंगे तो क्या होगा, हमारे यहाँ आमदनी बढ़ेगी, रोजगार बढ़ेगा। तो वही है, कारखाने, बांध, ये सब क्या है, सरकार के विकासात्मक व्यय कहलाते हैं। वैसा सरकारी खर्च जो प्रकृति से उपभोगात्मक होता है, जिसमें किसी प्रकार का उत्पादन शामिल नहीं होता है, इसे गैर विकासात्मक व्यय कहलाया जाता है। जैसे आपका वेतन हुआ, पेंशन हुआ, ब्याज अदायगी हुई, छूट, रक्षा, डिफेंस, डिफेंस भी इसमें इसी में आ जाता है गैर विकासात्मक, क्योंकि डिफेंस का कोई हमें उत्पादन नहीं मिलता है, कोई हमें कह सकते हैं उत्पादनकारी नहीं माना जाता है डिफेंस। भाई डिफेंस में तो अपना रक्षा बजट लगा रहे हैं हम, वहाँ से कोई हमारा प्रोडक्शन थोड़ी ना हो रहा है। तो इस वजह से ये विकासात्मक और गैर विकासात्मक में से डिवाइड किया गया है। लेकिन ये शुरुआती अवधारणा थी, यानी जब हमारा देश आज़ाद हुआ था, आज़ाद होने के उपरांत हमारे देश में जो जो भी यहाँ पर बजट वगैरह लाए गए हैं, तो उस समय ये अवधारणा प्रचलन में थी, विकासात्मक और गैर विकासात्मक वाली। लेकिन समय के साथ साथ इस अवधारणा को त्याग दिया गया, यानी इस वर्गीकरण को अब भारतीय लोक वित्त प्रबंधन में उपयोग नहीं किया जाता है, यानी विकासात्मक गैर विकासात्मक को अब उपयोग में नहीं लाया जाता है। अब यहां पर इसकी जगह शब्दावली आ गई है योजनागत और गैर योजनागत व्यय। देखिए ये कब से स्टार्ट हुआ, ये हुआ वित्त वर्ष 1987 से लेकर 88 यानी उन्नीस सौ सतासी अठासी से भारतीय लोक वित्त के साहित्य में यहाँ पर फिर से परिवर्तन लाया गया और अब विकासात्मक और गैर विकासात्मक व्यय को यहाँ पर योजनागत व्यय और गैर योजनागत व्यय यहाँ पर कहा जाने लगा। और ये बदलाव किस किस आधार पर हुआ, एक समिति बनी थी सुखमय चक्रवर्ती समिति, तो इसने सुझाव दिया था कि इसको योजनागत और गैर योजनागत में डिवाइड करें, क्योंकि उस समय विकासात्मक और गैर विकासात्मक की जो परिभाषा थी वो वास्तव में विस्तृत नहीं थी। और समय के साथ साथ क्योंकि हमारा देश आज़ाद हुए लगभग चालीस साल के करीब यहाँ पे गुजर गए हैं, तो यहाँ पे समय के साथ साथ जरूरी ये थी कि परिभाषा को और ज़्यादा डिफाइन किया जाए और अच्छे से तथ्यों को क्लियरली डिफाइन किया जाए ताकि अन्य सेक्टरों का भी विकास हो पाए। तो यहाँ पर इसलिए योजनागत और गैर योजनागत व्यय नाम कर दिया गया। तो नियोजन प्रक्रिया पर किए गए व्यय को यहाँ पर योजनागत व्यय, यानी हमने जो प्लानिंग की है कि भाई आने वाले पाँच सालों में हम अपनी इकोनॉमी फाइव ट्रिलियन बनाएंगे, ये भी करेंगे वो करेंगे, तो ये हमारा क्या है, एक योजनागत व्यय है। एवं अन्य सभी व्ययों को गैर योजनागत व्यय कहा जाता था। यानी मोटे तौर पर उन सारे व्ययों को योजनागत थे जो कि इनके द्वारा परिसंपत्तियों का सृजन होता है, यानी कि वही बात है जिससे हमें आमदनी होती है, प्रॉफिट होता है, तो वो योजनागत व्यय माने जाते हैं। जबकि बाकी सभी व्यय जो उपभोग वाले कंजम्पटिव होते हैं तो इनकी प्रकृति के होते हैं, तो इन्हें क्रम से विकासात्मक या गैर विकासात्मक माना जाता है। यानी कि वही बात है कि गैर योजनागत में यहाँ पर वही है जो उपभोग वाली परिसंपत्तियां हैं उनको यहाँ पर बताया गया है कि इन्हें हमने किसमें, यानी कि इन्हें हमने वही गैर योजनागत मान लिया, और ये भी वही एक तरह से हो गया कि यहाँ पर योजनागत आपका विकासात्मक है और गैर योजनात्मक आपका जो है गैर विकासात्मक हमने मान लिया है।
अब इसमें भी यहाँ पर दिक्कत थी, ये भी पूरा नहीं हुआ, यानी कि जो योजनागत और गैर योजनागत व्यय वाली जो अवधारणा थी, इसमें भी बाद में एक समिति बनी है, इसने कहा ये भी स्पष्ट नहीं है, परिभाषा ये भी सटीक नहीं है कि भाई बजट योजनागत क्या होता है, गैर योजनागत क्या होता है, ये भी सटीक व्याख्या नहीं हो पा रही है। एक तरह से हम ये कह सकते हैं विकासात्मक और गैर विकासात्मक का हमने यहाँ पर नाम नामकरण कर दिया है, उन्हें हमें स्पष्ट यहाँ पर अवधारणा क्लियर नहीं हो रही है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इस दौरान एक समिति बनी है, सी रंगराजन समिति, और ये प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष थे। तो इनकी अध्यक्षता वाली एक उच्चाधिकार समिति बनी है सितंबर 2011 में। इसने सिफारिश की है कि योजनागत और जो गैर योजनागत व्यय है इसको पूंजी और राजस्व व्यय के रूप में पुनर्परिभाषित किया जाए कि हमारी पूंजी प्राप्तियां कौन सी हैं और राजस्व वाली कौन सी हैं। राजस्व का मतलब ये है कर के रूप में, या हमें जो है और जो हमने ऋण वगैरह जो बांटा है, यानी लोन वगैरह जो बांटे हैं, उनसे हमें जो प्राप्तियां होनी वो सब राजस्व व्यय के रूप में रखनी है। तो ऐसे करके इसे पुनर्परिभाषित करने का सुझाव इसने दिया है। तो इसने सुझाव इसलिए दिया है क्योंकि उस समय जो विकासात्मक या गैर विकासात्मक या योजनागत या गैर योजनागत वाला जो ढांचा था उसमें बहुत सारी चीज़ें स्पष्ट नहीं हो पा रही थी, कौन सी चीज़ किसमें रखें। मान लीजिए हमने जो लोन बांटा है, लोन से हमें जो जो लोन ब्याज वगैरह प्राप्त हो रहा है या फिर जो लोन हमें वापस मिल रहा है वो किसमें रखें, बहुत सारी चीज़ें स्पष्ट नहीं हो पा रही थी। तो इस वजह से सी रंगराजन समिति ने यह कहा है कि अब इसको पूंजी और राजस्व व्यय के रूप में रखें, यानी हमें पूंजी की प्राप्तियां कहाँ कहाँ से हो रही हैं और राजस्व की प्राप्तियां कहाँ कहाँ से हो रही हैं, और इसी के आधार पर पूंजी व्यय और जो है यहाँ पर वो पूंजी जो आपका पूंजी व्यय और राजस्व व्यय वाली अवधारणा इसको आगे बढ़ाया जाए। इसमें कुछ और सिफारिशें भी की गई थी, जैसे इनके अनुसार योजना आयोग को पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी निभानी चाहिए, यानी कि इन्होंने साफ साफ कहा था कि योजना आयोग और जो वित्त आपका जो है वित्त मंत्रालय, इसकी जो जो भी यहाँ पर गतिविधियां उसको डिफाइन किया जाए, पुनः परिभाषित किया जाए, क्योंकि अतिक्रमण हो रहा था। आपसे मैं पहले बता चुका हूँ, योजना आयोग को इतना ज़्यादा दर्जा दे दिया गया था, उसने वित्त मंत्रालय में अतिक्रमण करना स्टार्ट कर दिया था। तो इन्होंने इन्होंने साफ साफ कह दिया कि योजना आयोग को पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी निभानी चाहिए और वार्षिक बजट तैयार करने का काम वित्त मंत्रालय के पास होना चाहिए। इसके अलावा योजना आयोग को राज्यों की वार्षिक योजना की अनुमति देने के कार्य जो है इससे अलग कर देना चाहिए। देखिए पहले क्या था आपको पता ही होगा, केंद्र का पूरा मनमानी चलती थी, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट कहने को तो हमारा संघीय ढांचा था, लेकिन फिर भी सेंट्रल गवर्नमेंट हावी रहती थी, यानी राज्य अपना डिसीजन खुद नहीं ले पाते थे। उसके कई रीजन है, आप ये बात तो जानती हैं, लगभग लगातार चार या पांच बार तो कांग्रेस का ही शासन रहा है राज्यों में। चार पांच बार जब कांग्रेस का ही शासन रहा है तो ऊपर भी कांग्रेस की सरकार बनती थी, तीन बार तो लगातार कांग्रेस की सरकार ऊपर बनी है केंद्र में। तो इस वजह से जो भी कांग्रेस की सरकार होती थी तो वहां पर इंदिरा जी की ही चलती थी और कोई कुछ बोल ही नहीं पाता था उनके आगे। तो वहां पर योजना आयोग ही तय कर देता था कि राज्यों का बजट कैसा होगा। तो ये साफ साफ डिमांड की जाने लगी राज्यों से भी कि भाई अब हमें हमारा बजट हमें खुद से बनाना है, योजना आयोग हमारा बजट नहीं बनाएगा, क्योंकि हमें अपनी राज्य की कंडीशन हमें खुद मालूम है। योजना आयोग वाले दिल्ली में बैठे हैं, उन्हें थोड़ी ना पता है कि यूपी में क्या चल रहा है, बिहार में क्या चल रहा है, उन्हें नहीं पता है। तो हम यहाँ पर अपने अपना बजट खुद से बनाएंगे। तो ये बात यहाँ पर साफ साफ इस कमेटी ने भी कही कि इस तरह का जो कार्य है उसको आप तत्काल बंद कर दीजिए और ये राज्यों को सौंप दीजिए। सार्वजनिक व्यय को पूंजी और राजस्व दो हिस्सों में बांट देना चाहिए, यानी जो भी आपका पब्लिक आपका जो एक्सपेंडिचर हो रहा है, व्यय हो रहा है, इसको पूंजी और राजस्व में आप डिवाइड कर दीजिए।
सार्वजनिक मामले व्यय के मामले में प्रबंधन वाला नजरिया होना चाहिए, यानी कि जो भी हम व्यय कर रहे हैं, सार्वजनिक रूप से व्यय कर रहे हैं, उसमें एक मॉनिटरेबल यहाँ पर यानी कि एक प्रबंधन योग्य या फिर कह सकते हैं मापने योग्य यहाँ पर, और उसका परिणाम क्या निकल कर आ रहा है इसके पर आधारित होना चाहिए। यानी कि हम इस तरह से उसका मैनेजमेंट करें कि हम उसको माप सकें, भाई हमने इतना हज़ार करोड़ रुपया खर्च किया, इसका कितना हमें लाभ मिल रहा है, इसका कितना आउटकम निकल कर आया। सबसे बड़ी समस्या हमारे देश में यही रही है, योजनाएं तो योजनाएं तमाम आती रहीं लेकिन उनका मूल्यांकन नहीं किया गया। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, जब हमने इकोनॉमी स्टार्ट की थी तो वहाँ पर भी बताया था। सबसे बड़ी दिक्कत हमारे देश में यही रही है, योजना पर योजनाएं आती रहती हैं, सरकार बदलती रहती हैं, योजनाएं नई नई आती रहती हैं। कभी भी किसी सरकार ने कोशिश नहीं की है कि पुरानी योजना कहाँ पर फ्लॉप हुई है, कहाँ पर उसमें दिक्कतें थी, उसने कभी कोशिश नहीं की। कोशिश करने की भी है तो भाई कहते नहीं है कि ढाक के तीन पात, कि भाई सब कह कह सकते हैं सब घपला घोटाला वो होता है, आपस में ही सब फाइलों में चढ़ जाता है, हाँ हाँ बहुत अच्छा बहुत अच्छा रहा, तो वही होता है यहाँ पर। तो इस वजह से यहाँ पर हमारे यहाँ कभी भी ये बात बार बार कही भी जा रही है, आगामी दिनों में भी आपका नीति आयोग बार बार बोल रहा है कि सबसे पहले मूल्यांकन करना चाहिए, कोई भी योजना हमारी कितनी सार्थक रही है। वास्तव में योजना ला देने से ही काम नहीं चलेगा, उसकी सार्थकता भी मापना चाहिए हमें। सरकार ने राजकोषीय वर्ष 2017-18 के समय से ही, जैसा कि आप जानते हैं, इसने योजना और गैर योजना व्यय के वर्गीकरण को राजस्व और पूंजी के वर्गीकरण में हस्तांतरित कर दिया। देखिए यहाँ पर जो दिक्कतें थी, दिक्कतें इसमें भी थी। अब इसमें दिक्कतें क्या थी वो भी मैं बता दे रहा हूँ। आपका जो यहाँ बताया गया था, यानी कि जो आप देख रहे होंगे कि जो योजनागत व्यय और गैर योजनागत व्यय, इसमें दिक्कतें क्या थी, इसमें बहुत सारी दिक्कतें थी। जैसे योजनागत व्यय क्या होगा, गैर योजनागत व्यय क्या होगा। अब गैर योजनागत व्यय यहाँ पर वो बताया गया था, जैसे आपका हॉस्पिटल बताया गया था, इसमें स्कूल, सिंचाई, बांध वगैरह बताए गए थे, या परिसंपत्तियों की देखरेख बताई गई थी, वो गैर योजनागत व्यय में बताई गई थी। तो इस वजह से कई लोगों का मतभेद था कि भाई ये गैर योजनागत क्यों होगा। अगर मान लीजिए हम किसी को बेटर शिक्षा दे रहे हैं, बेटर स्वास्थ्य सेवाएं दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे लिए भविष्य में पूंजी तो ही बन रहा है। तो इस वजह से योजनागत और गैर योजनागत में, में इस तरह से विरोधाभास था और हमने उसकी जगह यही राजस्व और पूंजी वाला कॉन्सेप्ट ये फिर अपना लिया है। क्योंकि मैंने एक एग्जाम्पल मैंने आपको यहाँ पर दिया है, वैसे तो और भी एग्जाम्पल आपकी किताब में है, लेकिन एक ही एग्जाम्पल मैंने रखा है केवल, क्योंकि उस समय दिक्कत यही थी कि उन्होंने योजनागत में केवल और केवल वही रख लिया था कि हमें जो पैसा, जो भी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकन लगे हुए, पीएसयू उपक्रम लगे हुए, उनसे जो प्राप्त हो रहा है वो भी हमारा योजनागत माना जाएगा, और जो हम शिक्षा पे खर्च कर रहे हैं, हम स्वास्थ्य सेवाओं पर खर्च कर रहे हैं, वो गैर योजनागत माना जाएगा। तो इस वजह से जो हमारे यहाँ जो भी अर्थशास्त्री थे, हमारे यहाँ जो भी नीति निर्माता थे, उनमें विरोधाभास था कि भाई ये कैसे गैर योजनागत हो गया, भाई शिक्षा पे खर्च करना गैर योजनागत क्यों होगा, हमारा एक विशाल संख्या बल हमारा तैयार होगा, एजुकेट होगा और हमारे देश के आगे बढ़ाने में ही वो योगदान देगा, तो ये गैर योजनागत क्यों हो गया। तो इस वजह से ये कॉन्सेप्ट चेंज किया गया है और अब यहाँ पर आपके जो बजट में राजस्व और पूंजी का वर्गीकरण यहाँ पे चलता है, यानी योजना और गैर योजनागत व्यय का वर्गीकरण आपके यहाँ खत्म हो गया 2017-18 के संघीय बजट से।
राजस्व की बात करते हैं, रेवेन्यू की बात करते हैं। किसी कंपनी अथवा सरकार के द्वारा पैसों का उपार्जन आय के रूप में, जिसके कारण सरकार पर वित्तीय भार नहीं पड़ता हो, जैसे कर से प्राप्त आय है, गैर कर आय है या विदेशी अनुदान, तो ये सब राजस्व माना जाता है, रेवेन्यू माना जाता है। ये सब आपके राजस्व में आ जाता है। गैर राजस्व में क्या क्या आता है? गैर राजस्व में बात करें, किसी कंपनी या फिर सरकार के द्वारा वैसे धन की प्राप्ति जिसे आय या फिर उपार्जन की श्रेणी में नहीं रखा जाता है, उसे गैर राजस्व स्रोत कहलाता है। यानी कि वो आय के स्रोत में नहीं है। जैसे हमने ऋण के द्वारा धन की प्राप्ति की है, कहीं से लोन लिया है, उसके द्वारा हमें धन की प्राप्ति होगी, तो हमारा ये राजस्व नहीं बोला जाएगा बल्कि गैर राजस्व बोला जाएगा, यानी, यानी नॉन रेवेन्यू। ठीक है, बात करते हैं मतलब प्राप्तियां, यानी रिसिप्ट्स। ये क्या होता है? यानी राजस्व और जो गैर राजस्व स्रोत हैं इनके द्वारा सरकार को जो प्राप्त होने वाला धन है, इसकी संभूति जो भी प्राप्त होती है हमें, उसको हम रिसिप्ट के रूप में जानते हैं और उनके योग को हम यहाँ पर कुल प्राप्ति या टोटल रिसिप्ट के रूप में भी जानते हैं। यहाँ पर अगला है राजस्व प्राप्तियां, रेवेन्यू रिसिप्ट, यानी कौन कौन सी राजस्व प्राप्तियां हमें होती हैं। यहाँ पे थोड़ा और डिटेल में डिफाइन किया है कि राजस्व और गैर राजस्व में कौन कौन सी हमें प्राप्तियां हमें प्राप्त कर सकते हैं उनमें, तो बताया गया है यहाँ पर। तो सरकार के राजस्व की प्राप्ति को यहाँ पर दो भागों में हमने डिवाइड कर लिया है। एक तो कर राजस्व प्राप्तियां हैं, यानी कर राजस्व खास करके प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष कर आपके जो हैं वो आपको सरकार को मिलते हैं, तो यानी विभिन्न करों, यानी डायरेक्ट हो या इनडायरेक्ट हो, इनको लागू कर सरकार के द्वारा किया गया उपार्जन जो भी लाभ अर्जित हो रहा है वो, ये सब कर राजस्व प्राप्ति कहलाता है। गैर कर राजस्व प्राप्तियां कौन कौन सी होती हैं, यानी नॉन टैक्स रेवेन्यू रिसिप्ट कौन सी होती हैं? सरकार द्वारा कर के अतिरिक्त जो अन्य स्रोतों से पैसा इकट्ठा किया जाए, उपार्जित किया जाता है, इन पैसों को यहाँ पर गैर कर राजस्व प्राप्ति कहते हैं। और भारत में इस तरह की जो प्राप्तियां हैं वो कहाँ कहाँ से होती हैं, ये देखना बड़ा जरूरी है। देखिए यहाँ से प्रश्न बनते हैं, आप ध्यान देना, यहाँ से प्रश्न बनते हैं और कई बार आप कंफ्यूज भी हो जाते हैं कि भाई कौन कौन सी प्राप्तियां किससे आती हैं, तो ये ध्यान से देना। इसमें आपके लाभ और लाभांश आते हैं, यानी कि जो भी प्रॉफिट हो रहा है और डिविडेंड तैयार हो रहा है तो वो सब इसमें आते हैं, जो सरकार को इसके सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों से मिलते हैं, यानी कि सार्वजनिक क्षेत्र के जो भी इसके उपक्रम है, नवरत्न उपक्रम है, मिनी रत्न उपक्रम है, जो भी हम हैं, तो उनका जो लाभ होता है, लाभ और लाभांश जो होता है वो सरकार का क्या है, गैर राजस्व प्राप्तियों में आ जाता है। दूसरी बात, सरकार द्वारा दिए गए सभी ऋण, चाहे ये देश के अंदर दिए गए हों या फिर देश के बाहर दिए गए हों, इन पर मिलने वाला ब्याज, ये सरकार भी तो लोन देती है, सरकार तमाम जो है विदेशी संस्थानों को या विदेशी जो भी सरकार है उनको लोन देती है। अब लोन जो दिया है भाई, वो लोन उसके बाद ब्याज तो मिलेगा ही मिलेगा। सरकार जो अपने देश के भीतर भी राज्यों को लोन देती है, अतिरिक्त पैसा देती है, उस पर भी ब्याज वसूलती है। तो ये सरकार का क्या है, ये जो इससे होने वाला प्रॉफिट है ये गैर राजस्व में आ जाता है। वित्तीय सेवाएं, नहीं फिस्कल सर्विसेज जो चल रही है हमारे देश में, जैसे आप देखते होंगे सरकार की आय की प्राप्ति में मुद्रा को छापने का काम आरबीआई करता है, डाक टिकट वगैरह छापे जाते हैं, तो इन सबसे भी रिवेन्यू जनरेट होता है, तो ये वित्तीय सेवाओं में आ जाता है।
सामान्य सेवाओं से भी सरकार को आय की प्राप्ति होती है, जैसे इलेक्ट्रिसिटी हुआ, वितरण सिंचाई हुई हुई बैंकिंग, बीमा, सामुदायिक सेवाएं, इनसे भी सरकार को जो रेवेन्यू जनरेट होता है, लेकिन ये गैर राजस्व में आ जाता है। इसके अलावा फीस या जुर्माने से सरकार को जो आय प्राप्त होती है वो भी आपकी यहाँ पर आ जाती है गैर राजस्व में। सरकार द्वारा प्राप्त अनुदान, यानी सरकार को जो आप देखते होंगे विदेशी सरकारें जो होती हैं, कहीं की हमारे संबंध बहुत अच्छे होते हैं तो लोग कह देती हैं नहीं हम आपको अनुदान दे देंगे, आप इस क्षेत्र का विकास कीजिए। तो ये जो अनुदान मिलते हैं तो ये केंद्र सरकार के संदर्भ में हमेशा ये बाह्य होता है और राज्य के सरकार के संदर्भ में हमेशा ये आंतरिक होता है। कई बार होता है, आपने देखा होगा हमारे संबंध या हमारा जो भी कह सकते हैं कूटनीतिक संबंध अगर बहुत ज़्यादा बेहतर बन जाए तो कोई देश हमें विकास करने के लिए उसे लगता है कि हम अगर भारत में इस तरह का विकास करवा दें तो हमें भी लाभ मिल जाएगा फ्यूचर में, तो पहले से पैसा दे देते हैं, अनुदान दे देते हैं कि भाई हम इतना पैसा आपके यहाँ ग्रीन एनर्जी के लिए दे रहे हैं। तो ऐसे करके ये अनुदान भी आपके गैर राजस्व में आ जाएंगे। बात करते हैं यहाँ पर जो राजस्व से प्राप्तियां जो हो रही हैं, ये पैसा फिर जाता कहाँ है, राजस्व व्यय होता कहाँ है, वो भी हम देखेंगे, यानी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। ये तो प्राप्तियां हो गई राजस्व में व्यय की हमें, लेकिन हमारा राजस्व जो व्यय है हमारा, सॉरी, वो हमारा कहाँ जाएगा ये भी हम देखेंगे। ये सरकार के वैसे सभी व्यय जो राजस्व किस्म के यानी रेवेन्यू काइंड है या फिर बाध्यताकारी किस्म के हैं, ये राजस्व व्यय कहलाते हैं। यानी जिनको हमें करना ही करना है, हर हाल में करना है, यानी अपनी जो भी जो है व्यय है ये हमें करना ही है, ये रुक नहीं सकते हैं। और ये जो व्यय होते हैं ये उपभोगात्मक होते हैं, यानी इनसे हमें कोई परिसंपत्ति, कोई प्रॉफिट जनरेट नहीं होता है। इनसे क्या है, उत्पादक परिसंपत्ति सृजित नहीं होती है, यानी कोई किसी प्रकार का उत्पादन नहीं होता है, बल्कि एक उपभोगात्मक प्रवृत्ति के होते हैं। यानी ये ऐसा नहीं है कि इस इस व्यय से हम जो पैसा जनरेट कर लें या हमारे यहाँ पैसे की बढ़ोतरी हो जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये हमें केवल उपभोगात्मक प्रकृति के ये होते हैं। इसका उपयोग सरकार को चलाने या फिर एक उत्पादक प्रक्रिया को चालू रखने के लिए किया जाता है। देखिए उत्पादक प्रक्रिया को चालू कैसे रखा जाएगा, भाई लोगों के पास भी तो क्रय शक्ति होनी चाहिए, लोग क्रय शक्ति होगी तभी तो बाजार से सामान खरीद पाएंगे। अब लोगों के जेब में पैसा नहीं है तो लोग खरीद ही नहीं पाएंगे। तो सरकार क्या करती है, सैलरी देती है, पेंशन देती है, बहुत सारी और भी चीज़ें हैं, तो वो बताया गया है। तो भारत में इस प्रकार के व्यय में निम्नलिखित शामिल किए गए हैं, जैसे आंतरिक और बाह्य कर्ज पर सरकार द्वारा दिया जाने वाला ब्याज, यानी सरकार ने बताया गया है कि राजस्व व्यय में क्या क्या आता है, जो भी आंतरिक या बाह्य कर्ज हैं उन पर सरकार जो ब्याज का भुगतान करती है तो वो इसमें से निकलता है। यानी कि भाई हमने भी तो कर्ज लिया है, हमने भी तो किसी न किसी संस्थानों से कर्ज लिया है, उसको भी तो हमें भुगतान करना पड़ता है, तो वो ब्याज हम कहाँ से चुकाएंगे उसका, तो ब्याज हम वो यहाँ से चुकाते हैं। सरकार द्वारा सरकारी कर्मचारियों को दिया जाने वाला वेतन या पेंशन वो भी यहाँ से निकलता है। सभी क्षेत्रों में सरकार द्वारा दी, दी जाने वाली जो छूट रियास जो रियायत है यानी सब्सिडी वगैरह है आपका, ठीक है, तो वो सब भी यहाँ पर निकलता है, इसी से ही होता है। सरकार द्वारा जो डिफेंस का खर्च दिया जाता है यानी जो आपका रक्षा छूट रक्षा खर्च वगैरह है आपका, आर्मी वगैरह खर्च होता है, वो भी यहाँ से निकलता है। डाक घाटा यानी जो पोस्ट ऑफिस वगैरह है, पोस्ट ऑफिस में जो भी सरकार को घाटा लगता है वो भी यहाँ से हैंडल किया जाता है। कानून व्यवस्था पर किया जाने वाला व्यय यानी पुलिस या अर्धसैनिक पैरामिलिट्री फोर्सेस पर सरकार जो खर्च करती है वो भी आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से ही निकलता है।
सामाजिक सेवाएं या आम सेवा प्रदान किए जाने पर किया गया खर्च, ये भी यहीं से निकलता है। सरकार द्वारा भारतीय राज्यों या अन्य देशों को दिया जाने वाला अनुदान, वो भी आपका रेवेन्यू से ही यहाँ पर निकलता है, यानी कि राजस्व से ही दिया जाता है। अब रेवेन्यू डेफिसिट देखेंगे, यानी राजस्व घाटा देखेंगे। देखिए मेरी गुजारिश है आप लोगों से, अर्थशास्त्र पढ़ते समय हमेशा जो अंग्रेजी में इसका अर्थ क्या है, अंग्रेजी में इसका मीनिंग क्या है, वो जरूर देखें। क्योंकि कई बार क्या होता है, आपने देखा होगा हिंदी में आपको समझ में नहीं आता है क्या है मतलब, लेकिन अंग्रेजी में देखते ही समझ जाते हैं। तो इसीलिए मैंने आपके जितने भी नोट्स दिए हैं या जितने भी लेक्चर कवर किए हैं, सभी में अंग्रेजी में साथ साथ लिखा है मैंने, ताकि इकोनॉमी की जो अवधारणा है वो पूरी प्योर हिंदी में पढ़ने से काम नहीं चलता है, वहाँ पे अंग्रेजी भी आनी चाहिए आपको। तो राजस्व घाटा यानी रेवेन्यू डेफिसिट जो है, इसके बारे में भारत में ये नई नई शब्दावली है, इसका प्रयोग वित्त वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे से प्रारंभ हुआ है। सरकारी बजट के राजस्व खाते का जो कुल व्यय है, यदि कुल आय से अधिक हो तो घाटे की मात्रा राजस्व घाटा कहलाता है। एक कॉमन एग्जाम्पल यहाँ पर ले लेते हैं। मान लीजिए सरकार का राजस्व व्यय, राजस्व जो प्राप्तियां हैं वो एक हज़ार करोड़ की हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमने यहाँ पर पंद्रह सौ करोड़ रुपया यहाँ पर राजस्व व्यय हमने कर दिया, पंद्रह सौ करोड़ यहाँ पर हमने राजस्व व्यय कर दिया, यानी कि हमारी जो राजस्व व्यय की प्राप्तियां हैं वो कम रही हैं और राजस्व व्यय हमारा ज़्यादा रहा है, यानी हम नेगेटिव में पहुंच गए। तो ये हमारा क्या बन गया, यानी कि जो माइनस पाँच सौ करोड़ यहाँ पर जो हो गया, ये राजस्व हमारा घाटा हो गया, यानी इतना तो हमने राजस्व प्राप्त भी नहीं कर पाया, उससे ज़्यादा हमने राजस्व से पैसा खर्च कर दिया। तो राजस्व व्यय अनिवार्य है। देखिए राजस्व व्यय हमें करना ही पड़ेगा, वेतन भी देना पड़ेगा, पेंशन भी देनी पड़ेगी, डिफेंस पे भी खर्च करना पड़ेगा, और जो मद है उन पर भी खर्च करना पड़ेगा। तो ये तो आपका जो आवश्यक भी, अनिवार्य भी है और तत्कालिक भी है, यानी कि आप ऐसा नहीं है कि किसी को भुगतान या पेंशन पाँच साल बाद देंगे आप, नहीं, देना पड़ेगा आपको। तो ऐसे व्यय जो होते हैं राजस्व किए जाने वाले उपभोगात्मक होते हैं और ये अनुत्पादक होते हैं, यानी इनसे कोई उत्पादन नहीं बढ़ता है। खास करके इस घाटे को कम करने के लिए खर्च किए जाने वाले पैसे का उपयोग किसी भी विकासात्मक कार्य के लिए किया जा सकता है। यानी कि सरकार कई बार क्या करती है, जो रेवेन्यू डेफिसिट है इस घाटे को कम करने के लिए ये कोशिश करती है कि इसका पैसा कुछ ऐसे सेक्टरों में इन्वेस्ट किया जाए जिससे कि हमारा जो रेवेन्यू डेफिसिट है वो कम हो जाए। जैसे आपने देखा वो डिफेंस सेक्टर है, तो डिफेंस सेक्टर में भी सरकार जो है डीआरडीओ पर जो बल दे रहा है, यानी हमारे डीआरडीओ के जरिए जो तमाम जो मिसाइल टेक्नोलॉजी वगैरह है, जैसे आपने सुना होगा और इस पर चर्चा भी चल रही है, और शायद आने वाले एक या दो साल के बाद हमारे यहाँ से ब्रह्मोस मिसाइल का उत्पादन होने लगेगा और ब्रह्मोस मिसाइल हम यहाँ से निर्यात करने लगेंगे। यानी अब तक हम क्या करते हैं, अब तक हम जो भी डिफेंस सिस्टम होते हैं, जो भी मिसाइल वगैरह होती है, वो विदेशों से आयात करते हैं, लेकिन ये पहला मौका होगा जब भारत ब्रह्मोस मिसाइलों को बाहर बेचेगा, यानी भारत निर्यात करेगा, तो उससे भी हमें आय अर्जित होगी, तो कहीं ना कहीं वो भी रेवेन्यू का सोर्स बनेगा हमारा। तो ये हमारे लिए वाकई में सरकार ये सब चीज़ें प्रावधान जो कर रही है, सरकार जो विजनरी सोच रही है कि आगे इससे सरकार को फायदा होगा, सरकार के पास पैसा भी आएगा। सरकारी बजट के राजस्व खाते की यदि कुल आय कुल व्यय से अधिक हो तो यह अधिक राजस्व अधिशेष यानी रेवेन्यू सरप्लस कहलाता है। यानी मान लीजिए हमारा जो भी एक्सपेंडिचर है रेवेन्यू का वो हमारा एक हज़ार करोड़ है, लेकिन हमें प्राप्तियां रेवेन्यू की जो हुई हैं वो दो हज़ार करोड़ रुपए की प्राप्तियां हुई हैं। तो इस स्थिति में आपका क्या होगा, आधिक्य राजस्व अधिशेष होगा, यानी हमें दो हज़ार करोड़ रुपए का जो है राजस्व प्राप्त हो गया है और हमारा राजस्व में से खर्चा केवल कितना हुआ, एक हज़ार करोड़ रुपए का हुआ है। तो ऐसी स्थिति में हम आधिक्य राजस्व अधिशेष वाली स्थिति में पहुंच जाएंगे। किसी भी वित्त वर्ष के राजस्व घाटे को मात्रात्मक या फिर जीडीपी के प्रतिशत के रूप में दर्शाया जाता है कि कितने, यानी सकल जो आपका जीडीपी है तो उसका कितना घाटा हुआ, कितने परसेंट घाटा हुआ है। सामान्यतः राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय आकलन के लिए जीडीपी वाला तो यही मानक यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। यानी जो भी आपका सकल घरेलू उत्पाद है तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट वाला जो आपका आंकड़ा है यही प्रयोग किया जाता है अंतर्राष्ट्रीय आपका मापन के लिए, अंतर्राष्ट्रीय आकलन के लिए। अगली आपकी हेडिंग है यहाँ पर प्रभावी राजस्व घाटा यानी इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट ईआरडी। थोड़ा सा इसके बारे में हमें इतिहास भी जानना पड़ेगा, तो मैंने इसका इतिहास यहाँ पे ब्रीफ में लिख दिया है कि क्या है आपका प्रभावी राजस्व घाटा। देखिए, प्रभावी राजस्व घाटा एक नई अवधारणा है और इसे संघीय बजट 2011-12 द्वारा पहली बार इस्तेमाल किया गया है। होता क्या है अपने यहाँ, आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ वाद विवाद मंथ जो है मंथन चिंतन चलता रहता है और समय समय पर सुझाव जो हमें करने चाहिए आमूलचूल परिवर्तन लाने के लिए वो हम करते रहते हैं। तो उसी का परिणाम आपके यहाँ ये वाला भी है, यानी हमने प्रभावी राजस्व घाटा वाला जो अवधारणा है वो इसी में से ही निकाली है। बताया गया है कि परंपरागत रूप से राजस्व घाटे में क्या होता है, केंद्र सरकार के व्यय भी शामिल होते हैं जो वह राज्य सरकारों को अनुदान के रूप में देता है। बिल्कुल सही बात है, हमारे राजस्व घाटे में वो चीज़ें भी आ जाती हैं जो अनुदान के रूप में हमने अन्य जगहों पर दी होती हैं और इनसे कई विकासित परिसंपत्तियों का सृजन होता है। यानी अगर देखा जाए ये वैसे तो घाटे में आपके ऐड हो जाते हैं, लेकिन इनसे भविष्य में बहुत सारी विकासशील परिसंपत्तियां भी सृजित होती हैं। हालांकि इन परिसंपत्तियों का स्वामित्व जो है केंद्र के बजाय राज्यों का होता है, लेकिन दिक्कत वही थी शुरुआत में क्या था, इसको क्या है एक राजस्व व्यय के तौर पर देखा जाता था। शुरुआत में इसको जो है राजस्व व्यय के तौर पर देखा जाता था, लेकिन बाद में जब केंद्रीय वित्त मंत्री 2011-12 में इनके अनुसार केंद्र के इस व्यय को गैर विकासात्मक या अनुत्पादक नहीं माना जा सकता है, क्योंकि इनसे प्रत्यक्ष विकासशील निवेश होता है। क्यों कहीं ना कहीं आपने जो अनुदान दिया है राज्यों को और राज्यों ने वो वास्तव में अनुदान सही जगह पर लगाया है, मान लीजिए एजुकेशन पर लगाया है, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने पर लगाया है, तो उससे भारत को ही लाभ मिलेगा। यानी जितनी ज़्यादा जनसंख्या हमारी सबल होगी, जितनी ज़्यादा जनसंख्या हमारी लिटरेट हो जाएगी, पढ़ लिख जाएगी, स्वस्थ स्वस्थ रहेगी, उतना ही वो हमारी जीडीपी में योगदान देगी, उतना ही हमारे यहाँ जो है विकास कार्यों में योगदान दे पाएगी। तो ये हमारे लिए नेगेटिव नहीं हुआ बल्कि पॉजिटिव पॉइंट हुआ। तो यहाँ पर 2011-12 के बजट से ही ये अवधारणा रखी गई कि जो इस तरह की जो बात है उसको आप बाहर निकालिए। यानी ये तर्क रखा गया यहाँ पर कि इस कारण केंद्र के राजस्व व्यय में से उन खर्चों को जिनमें राज्य राज्यों में परिसंपत्तियां सृजित होती हैं इनको घटाकर देखा जाना चाहिए। यानी आपने जो अनुदान दिया है और उस अनुदान से राज्यों में जो भी परिसंपत्ति सृजित हो रही है तो उस परिसंपत्ति को आप अपने घाटे में मत ऐड करिए, बल्कि उसको जो है घटा दीजिए घाटे में से, क्योंकि वो तो भारत के लिए ही तो है, चाहे बेशक केंद्र के अधीन ना रहे राज्य के अधीन रहे, है तो भारत की संपत्ति। तो ऐसे करके यहाँ पे अवधारणा निकल कर आई।
तो ऐसे करके यहाँ पर वही बताया गया है। तो ईआरडी की प्राप्ति केंद्र के राजस्व घाटे में से उसकी पूंजीगत अस्तियों संबंधी अनुदानों को घटाने से होती है, यानी कि इसके कितने पूंजीगत हमें अनुदान हमें प्राप्त हुए हैं तो ये इससे हमें प्राप्त होती है। इन अस्तियों में मुख्यतया प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम, ये सब शामिल होते हैं। और कहीं ना कहीं ये हमारे लिए घाटे के लिए नहीं है, बल्कि इससे हमारा विकास ही हो रहा है। इस वजह से यहाँ पर इसको हमने रेवेन्यू वाले जो डेफिसिट है इसमें से निकाल दिया है। और इसको अगर हम निकाल देते हैं, जब इसमें इसको यानी कि जो पूंजीगत अस्तियों को निकाल देते हैं, पूंजीगत अस्तियों संबंधी अनुदानों को निकाल देते हैं जिनसे भविष्य में पूंजी निर्माण हो रहा है, ठीक है, तो उनको अगर निकाल देते हैं तो हमें यहाँ पर इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट प्राप्त हो जाएगा। यानी इस तरह के जो अनुदान है वो पूंजीगत माने गए हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि आपके वित्त मंत्री ने या फिर आपकी जो भारत सरकार है उसकी परिभाषा के अकॉर्डिंग ये सब जो अनुदान दिए गए हैं, मान लीजिए हमें ट्यूबवेल का विकास करना है, खेती के विकास के लिए हमने जो अनुदान दिया राज्यों को, यूपी को दिया, राजस्थान को दिया, तो वो हमारा घाटा नहीं है, हमारा जो रेवेन्यू वाला डेफिसिट नहीं है, बल्कि उससे क्या है, हमारा एक पूंजीगत अस्तियाँ हैं, भविष्य में आप पूंजी का निर्माण करेंगे उससे। तो इसलिए यहाँ पर बताया गया कि अगर आप इसको निकाल देंगे तो आपको प्रभावी राजस्व घाटा की प्राप्ति हो जाएगी। अगली आपकी जो हेडिंग है राजस्व बजट है, यानी रेवेन्यू बजट। ये क्या होता है? देखिए, बजट का वह भाग जिसका संबंध राजस्व के व्यय और आय से है, तो इसे हम यहाँ पर राजस्व बजट के नाम से जानते हैं। और इस बजट में कुल राजस्व प्राप्ति और कुल राजस्व व्यय का वार्षिक वित्तीय ब्यौरा प्रस्तुत किया जाता है कि हमें कितना प्राप्त होगा, कितना हम राजस्व में से खर्च करेंगे, इसमें अतिरेक रहेगा या फिर घाटा रहेगा। तो यहाँ पर दोनों तरह का ये हो सकता है, यानी कि या तो सरप्लस में जा सकता है ये या फिर घाटे में जा सकता है। देखिए, खास करके आपने पढ़ा होगा, मैंने बताया भी था, जो हमने मुद्रास्फीति वाला चैप्टर आपने कवर किया था कि कई बार मुद्रास्फीति अप या डाउन जाने के समय में सरकार क्या होता है, घाटे का बजट निकालती है। सुना होगा आपने कि घाटे का बजट कब लाया जाता है। तो ये जो घाटा वाला बजट है या फिर ये सब जो बजट वाली अवधारणा है वो आपको आगे चलकर और ज़्यादा क्लियर हो जाएगी, इसीलिए लाया जाता है। मान लीजिए सरकार को लग रहा है कि लोगों के पास बहुत ज़्यादा पैसा है, भाई बहुत ज़्यादा पैसा होने की वजह से लोग जो है महंगाई पर महंगाई बढ़ाते जा रहे हैं, तो सरकार क्या करेगी, यहाँ पर घाटे का बजट लेकर आएगी। ऑब्वियसली बात है, सरकार यही कोशिश करेगी कि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा कर रखे जाएँ, लोगों लोगों के पास से पैसा कम होगा तो धीरे धीरे करके जो सरकार महंगाई बढ़ाते जा रहे हैं लोग, वो महंगाई की मात्रा में भी कम आएगी। तो ऐसे करके यहाँ पर आप देखेंगे तो राजस्व बजट इसी वजह से यहाँ पर बताया गया, ये सरप्लस भी हो सकता है या फिर घाटे में भी हो सकता है। पूंजी बजट यानी कैपिटल बजट, खास करके जब हमें पूंजी परिसंपत्तियों का निर्माण करना है तो वो बताया गया है। यह बजट का वह भाग है जिसका संबंध पूंजी की प्राप्ति और व्यय से है, यानी खास करके आप जो जो भी कैपिटल खर्च कर रहे हैं और कैपिटल जो आपको प्राप्त होगा, गेन होगा, तो उससे संबंधित है, या उन साधनों को दर्शाता है जिसके द्वारा पूंजी का प्रबंधन किया जाता है तथा उन क्षेत्रों को दर्शाता है जहाँ पूंजी का व्यय होता है, यानी खास करके पीएसयू वगैरह, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकन है आपका, इंडियन रेलवे है आपका, ठीक है, ये सब सरकारी जो उपक्रम है जहाँ पर आप पूंजी इन्वेस्ट कर रहे हैं, यहाँ से आपको लाभ मिल रहा है दीर्घकाल में, तो वो सब चीज़ें यहाँ पर आ जाती हैं। तो इस अगर हम मान लीजिए इन सब का हमें विकास करना है और इसके लिए इससे संबंधित बजट लेकर आ रहे हैं हम, तो इसे हम पूंजी बजट कहेंगे।
पूंजी प्राप्तियां, कैपिटल रिसिप्ट्स, यानी पूंजी से हमें कौन कौन सी प्राप्तियां होती हैं बताया गया है। किसी भी सरकार की सभी गैर राजस्व प्राप्तियों को पूंजी प्राप्ति कहा जाता है, यानी सरकार की जो भी गैर राजस्व प्राप्तियां होती हैं उनको हम पूंजी प्राप्ति कहते हैं। और भारत में पूंजी प्राप्ति में यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें शामिल की गई हैं वो बताया गया है। ऋण की वसूली, यानी जो भी आपके लोन वगैरह हैं इनकी अगर वसूली करते हैं तो ये भी हमारी पूंजी प्राप्तियां हैं। इसके अंतर्गत सरकार द्वारा दिए गए लोन, चाहे वो भारत में हो विदेश में दिए गए हों, इनकी अदायगी से पूंजी प्राप्त होती है और सरकार को इन ऋणों पर ब्याज भी प्राप्त होता है। तो इन्हें हम राजस्व प्राप्तियों में भी हम शामिल करते हैं। देखिए ध्यान देने वाली बात है, इन्हें राजस्व प्राप्तियों में भी शामिल किया जाता है और खास करके पूंजी प्राप्तियों में भी शामिल किया जाता है। जो माना जाता है इससे राजस्व राजस्व की भी पूर्ति होती है और पूंजी की भी पूर्ति होती है, हमारे पास पैसा आ जाता है। सरकार द्वारा लिया गया कर्ज, यानी खास करके जो भी हमने कर्ज लिया है, लोन लिया है किसी संस्थान से, तो वो भी यहाँ पर आ जाता है। और इसमें भी लोन में आप जानते होंगे दोनों किस्म के लोन होते हैं, आंतरिक कर्ज और बाह्य कर्ज। आप ये अच्छे से जानते हैं आंतरिक कर्ज क्या होता है, बाह्य कर्ज क्या होता है। यानी आंतरिक कर्ज का मतलब अंदर देश के अंदर के राज्यों से लिया है। बाह्य कर्ज में सरकार वर्ल्ड बैंक है आपका, आईएमएफ है, अन्य को दूसरे बैंक हैं या अन्य दूसरे विदेशी बैंक हैं या वित्तीय संस्थान, उनसे हम जो लोन लेते हैं वो इसमें आ जाता है। सरकार की अन्य प्राप्तियाँ, अन्य प्राप्तियों में क्या किया जाता है, जैसे लंबी अवधि के पूंजी उपचय हैं हमारे, जैसे यानी हम लंबी अवधि में जो पूंजी इकट्ठा कर रहे हैं लोगों से, मान लीजिए सरकार जो पीएफ काट रही है, प्रोविडेंट फंड काट रही है भविष्य निधि के रूप में, लघु बचत योजनाएं हैं, इंदिरा विकास पत्र है, किसान विकास पत्र है, यानी आपने देखा होगा जो बीमा वाली जो तमाम योजनाएं चल रही हैं, सरकार अपना बॉन्ड वगैरह जो बेचती है तो उनके जरिए क्या करती है, ये सब सरकार पैसे ही तो इकट्ठा करती है और वादा करती है कि आज आज से आने वाले दस साल बाद पंद्रह साल बाद आपको भुगतान करेंगे। तो आपने ये देखा होगा, तो ये भी सरकार को प्राप्तियां ही हैं, ये अन्य प्राप्तियों में आ जाती हैं। पूंजीगत व्यय, कैपिटल एक्सपेंडिचर, यानी आपने राजस्व व्यय देख लिया, राजस्व घाटा देख लिया, अब यहाँ पर पूंजीगत व्यय को हम देखेंगे, ये क्या होता है। वैसे सभी क्षेत्र जिन्हें सरकार से पूंजी प्राप्त होती है पूंजी व्यय का भाग होते हैं, यानी जहां जहां से पैसा प्राप्त होता है वहां पर पैसा खर्च भी होता है। और यहाँ पर कौन कौन से शामिल है इसमें, सरकार द्वारा वितरित ऋण, यानी सरकार जो जो यहाँ पर लोन बांटती है वो भी पूंजीगत व्यय में आता है। इसमें सरकार द्वारा दिए गए आंतरिक ऋण आते हैं, जैसे राज्यों को, केंद्र शासित प्रदेशों को, पीएसयू को आपके, या फिर जो बाहर ऋण है अन्य देशों को हमने दिए, विदेशी बैंकों को जो ऋण दिए हैं, वो सब इसमें आ जाते हैं। ये पूंजीगत व्यय में ही है। सरकार द्वारा पूर्व में लिए गए ऋणों की अदायगी, यानी हमने मान लीजिए पहले कोई कर्ज लिया हुआ से दस साल पहले, तो यहाँ पर वही बताया गया है कि इन ऋणों पर दिया जाने वाला ब्याज राजस्व व्यय के अंतर्गत भी आता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर कई सारे जो आपके अवधारणाएं वो दोनों जगह रखी गई हैं, पूंजीगत व्यय में भी रखी गई हैं और राजस्व व्यय में भी रखी गई हैं, क्योंकि ऐसे ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि दोनों से निकाला जाता है पैसा। सरकार का योजनागत व्यय, यानी इसका उपयोग सरकार जो है केंद्र सरकार योजना विकास या फिर राज्यों के योजनागत विकास को समर्थन देने के लिए करती है। तो हालांकि इस तरह का जो योजनागत व्यय वाला जो कॉन्सेप्ट है खत्म कर दिया गया है पूरी तरह से कि अभी कोई योजनागत नहीं है, आपका पूंजी और राजस्व के रूप में ही रहेगा। सरकार द्वारा रक्षा पर, डिफेंस पर किया जाने वाला पूंजी व्यय, आप लोग जानते हैं डिफेंस पे जो भी हम खर्चा कर रहे हैं वो इसी में आ जाता है आपका।
यानी इसमें वे सभी पूंजी खर्च शामिल हैं जो सरकार आर्मी के लिए करती है। रक्षा व्यय भी आपका एक गैर योजनागत व्यय है, हम पहले ही जान चुके हैं। इस पर यानी इनसे उत्पा-, कोई उत्पादन नहीं होता है हमें, बल्कि हम क्या है देश की सुरक्षा कर रहे हैं यहाँ पर, तो ये गैर योजनागत व्यय माना जाएगा। इसमें पूंजी और राजस्व व्यय दोनों शामिल होते हैं, यानी, यानी डिफेंस वाले रक्षा बजट में दोनों व्यय आ जाते हैं, पूंजी व्यय भी आ जाता है और राजस्व व्यय भी इसमें आ जाता है। सामान्य सेवाओं के लिए सामान्य सेवा आ, तो बताया गया है, जैसे रेलवे है, ये सामान्य सेवाएं हैं, यानी बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर में आ जाती हैं, जलापूर्ति है, शिक्षा है, ग्रामीण विस्तार है, इत्यादि के लिए भी पूंजी व्यय की आवश्यकता होती है, तो ये बताया गया है यहाँ पर। सरकार की अन्य देनदारियाँ, यानी इनके अंतर्गत क्या किया जाता है, अन्य प्राप्तियों के पद पर सरकार की सभी पुनर्भुगतान देनदारियाँ या फिर दायित्व आते हैं, यानी सरकार को जो भी यहाँ पर पुनर्भुगतान करने हैं, जो भी उन्हें पैसा देना है, वो सब चीज़ें इसमें आ जाती हैं। जैसे एग्जाम्पल मैं ले सकता हूँ, सरकार ने पीएफ काटा आपका, प्रोविडेंट फंड, यानी कि वही जिसे हम कहते हैं कर्मचारी भविष्य निधि वाला जो है आपका, ठीक है, यानी कर्मचारी भविष्य निधि वाला जो पैसा होता है, यानी जो सरकारी कर्मचारी होते हैं कुछ हिस्सा काटा जाता है, उनकी सैलरी का दस परसेंट काटा जाता है शायद, तो वो भविष्य में ये कहा जाता है कि आपका इतना पैसा इकट्ठा हो जाएगा, जब आप रिटायर होंगे तो इसका चालीस से पचास परसेंट तो उस समय मिल जाता है और बाद बाकी का एक किस्त टाइप बन जाती है, भुगतान होता रहता है पेंशन के रूप में, तो आपका वो भविष्य निधि हो गई। अब भविष्य निधि के बारे में यहाँ पर एक स्टोरी बताई गई है आपकी किताब में, बताया गया है कि शुरुआत के तीस पैंतीस साल तक हमारे सामने ये संकट क्रिएट नहीं हुआ। क्यों? तीस पैंतीस साल तक रिटायरमेंट होने वालों की संख्या बिल्कुल ना के बराबर थी, रिटायरमेंट होने वाले होने वाले थे ही नहीं हमारे सामने, सब पूरा कह सकते हैं कार्यशील हमारी जनसंख्या थी उस समय, यानी कोई रिटायरमेंट वाला था ही नहीं। लेकिन तीस पैंतीस साल बाद जब लोग रिटायर होने लगे तब सरकार के ऊपर ये अतिरिक्त वित्तीय खर्च बढ़ा कि अब तो रिटायरमेंट जब स्टार्ट होगा पेंशन भी देनी पड़ेगी लोगों को, तब सरकार के ऊपर एकदम सरकार यानी शुरुआत में सरकार को और फायदा रहा है, यानी शुरुआत में जो तीस चालीस साल तक यानी कि उन्नीस सौ अस्सी पचासी तक सरकार को ये देना नहीं पड़ा है, पेंशन वगैरह अस्सी पचासी तक नहीं दी गई है, उसके बाद के दशकों में ये देनी पड़ी है, नब्बे के दशक के बाद देनी पड़ी है पेंशन, क्योंकि लोग रिटायर होने लगे हैं तो उन्हें पेंशन देनी पड़ी है। फिर बाद में सरकार ने इसको हैंडल कैसे किया है, तो यहाँ पर जो भी देनदारियाँ थी तो उन then देनदारियों को कम करने के लिए सरकार ने क्या किया है, जो भी पेंशन पीएफ वगैरह है इस पर इसके ब्याज में कटौती वगैरह रख दी है, ताकि जो पेंशन वगैरह का बोझ है वो सरकार पर ज़्यादा ना पड़े, क्योंकि कहीं ना कहीं ये राजस्व घाटा ही क्रिएट करता है। तो सरकार ने क्या किया, पेंशन वगैरह का जो पीएफ वगैरह है उस पर ब्याज पहले बहुत ज़्यादा दिया जाता था, फिर उसको कम कर दिया। और आपने ये भी देखा होगा पेंशन वाला जो कॉन्सेप्ट है वो भी खत्म कर दिया है सरकार ने, नहीं पेंशन वाला जो कॉन्सेप्ट है वो खत्म कर दिया है, उसकी जगह वही कर्मचारी भविष्य निधि वाला जो बीमा करवाना पड़ता है और आपको बीमा की एक राशि कटवानी पड़ती है, इसका सरकार फिर उपयोग करती है जो है अपना जो है अर्थ सृजन के लिए, अपनी पूंजीगत धनराशि बढ़ाने के लिए। बात करते हैं पूंजीगत घाटा, यानी अब ये तो आपने देख लिया, पूंजीगत घाटा भी देख लेते हैं। पूंजीगत घाटा वास्तव में कोई सार्वजनिक वित्त में या अर्थशास्त्र में कोई शब्द नहीं है, लेकिन व्यवहार में अक्सर यह शब्द पूंजी की कमी या पूंजी की विरलता के अर्थ में रोजमर्रा के जो आर्थिक समाचार हैं इनमें सुनने को मिलता है, यानी लेकिन वैसे ऑफिशियली ये अर्थशास्त्र की भाषा में कोई शब्द ऐसा नहीं है।
अब हमारी हेडिंग है यहाँ पर राजकोषीय घाटा। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं राजकोष क्या होता है। राजकोष के बारे में आप पहले भी बहुत सारी बातें सुन चुके हैं, कहानियों में, किस्सों में आपने पढ़ा भी है कि पहले राजा का एक अपना एक कोष हुआ करता था, राजकोष हुआ करता था, और जब कोई अकाल वगैरह पड़ती थी या कोई संसाधनों की आवश्यकता पड़ती थी तो राजा जो होता था अपना राजकोष खाली कर देता था या राजकोष को लुटा देता था। इस तरह की बातें आपने सुनी होंगी। तो राजकोष वाली अवधारणा वही अवधारणा चली आ रही है, यानी कि एक तरह से जमा पूंजी, ये जो सरकार के पास राजस्व से राजस्व की आमदनी जो होती है, पूंजी की जो प्राप्तियां होती हैं, उनको मिलाकर जो भी यहाँ पर सरकार की बचत होती है वो राजकोष के रूप में संचित हो जाती है। सरकार पूरे खर्चे उन्हीं से करती है, यानी कुल व्यय, चाहे वो राजस्व से संबंधित व्यय हो, पूंजी से संबंधित व्यय हो, ये उन्हीं से करती है। अगर मान लेते हैं जो कुल प्राप्ति है और ये कुल प्राप्ति और कुल व्यय का संतुलन जो है वो नकारात्मक हो जाए तो यह राजकोषीय घाटे को दर्शाता है। यानी एक एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कि मान लीजिए हमें एक लाख करोड़ रुपए का तो यहाँ पर क्या हुआ है, हमें जो जो भी प्राप्तियाँ हुई हैं राजस्व के माध्यम से, पूंजी पूंजी की प्राप्ति के माध्यम से एक लाख करोड़ रुपए की हमें प्राप्तियाँ हुई हैं, लेकिन हम इससे ज़्यादा खर्च कर गए, यानी हम यहाँ पर दो लाख करोड़ रुपए का जनता में यहाँ पर हम जो खर्च कर गए, तो उससे क्या होगा, यानी हमारा जो राजकोषीय घाटा है वो बढ़ जाएगा, एक लाख करोड़ रुपए का यहाँ पर राजकोषीय घाटा हमारा हो जाएगा। तो ये जो अवधारणा राजकोषीय घाटा वाली है ये भारत में वित्त वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे से किया प्रचलन में है हमारे यहाँ। राजकोषीय घाटे का अभिप्राय वही है कि सरकार के द्वारा किया गया खर्च उनके साधनों से कहीं अधिक है, यानी सरकार अपने आय से अधिक व्यय कर रही है। राजकोषीय घाटे को मापते कैसे हैं? राजकोषीय घाटे को यहाँ पर मात्रात्मक रूप में या फिर जीडीपी के प्रतिशत के रूप में भी इसे दर्शाया जा सकता है। हमारे यहाँ जीडीपी के प्रतिशत के रूप में ही इसे हर साल दर्शाया जाता है। बात करते हैं यहाँ पर प्राथमिक घाटा, प्राइमरी डेफिसिट। देखिए थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है राजकोषीय घाटा और प्राथमिक घाटा के बारे में, कई बार यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं लोग। तो प्राथमिक घाटा क्या होता है? चालू वित्त वर्ष, यानी मान लीजिए आपका जो अभी वर्तमान वित्त वर्ष चल रहा है, जब मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ 2020-21 वाला जो वित्त वर्ष आपका चल रहा है, ये आपका चालू वित्त वर्ष बोला जाएगा, यानी ये वाला वित्त वर्ष आपका चालू वित्त वर्ष बोला जाएगा, यानी यानी आपका करंट ईयर अभी आपका है। और इससे पहले वाला कौन सा होगा? इससे पहले वाला होगा दो हज़ार उन्नीस बीस वाला, इससे पहले वाला होगा दो हज़ार उन्नीस बीस वाला होगा। तो चालू वित्त वर्ष के राजकोषीय घाटे से पिछली उधारी के ब्याज को घटाने पर हमें प्राथमिक घाटा मिलता है। यानी कि ये जो हमारा राजकोषीय घाटा क्या है यहाँ पर, यानी चालू वित्त वर्ष से हमने जो पिछली उधारी है, यानी ये वाली इसकी उधारी का जो हमने ब्याज चुकाया है, तो इसे घटाने पर हमें क्या मिलता है, प्राथमिक घाटा मिलता है। जहां राजकोषीय घाटे में ब्याज भुगतान सहित सरकार की कुल उधारी शामिल हो जाती है, वहीं प्राथमिक घाटे में क्या होता है, यानी प्राइमरी डेफिसिट में ब्याज के भुगतान को शामिल इसमें नहीं किया जाता है, यानी ब्याज के भुगतान को निकाल कर आपका जो है प्राइमरी डेफिसिट प्राप्त होता है। इस शब्द का इस्तेमाल भी भारत में जो है उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे के बजट से करना शुरू किया गया था। ये भी वही वही सेम है, यानी कि जो आपका राजकोषीय घाटा को निकालने का प्रोसेस है वही इसका है, मात्रात्मक रूप है और जीडीपी के प्रतिशत के दोनों रूपों में दिखाया जाता है ये।
वर्ष 2003 में राजकोषीय उत्तरदायित्व तो कानून के प्रवर्तन के उपरांत सरकारों द्वारा राजकोषीय घाटे को नियंत्रित करने की दिशा में काफ़ी प्रभावी प्रयास किए जा रहे हैं, यानी खास करके राजकोषीय समेकन के प्रयास किए जा रहे हैं, क्योंकि लगातार सरकार का जो राजकोषीय घाटा है उसमें वृद्धि देखी गई है और सरकार प्रयास ये कर रही है कि आने वाले वर्षों में ये संतुलित रहे, क्योंकि एक अच्छी अर्थव्यवस्था के लिए राजकोषीय घाटा कम से कम होना चाहिए। यहाँ पर आता है अब आपका अगला कॉन्सेप्ट, प्राथमिक अतिरिक्त, प्राइमरी सरप्लस। यह बजटीय प्रक्रिया की ऐसी स्थिति है जब सरकार की सकल कर प्राप्तियां उसके सकल व्यय यानी ब्याज भुगतान को छोड़कर इससे अधिक होती हैं, यानी सरकार को जो भी प्राप्तियां प्राप्त हुई हैं इसके सकल व्यय से, यानी कि इसमें खास करके ब्याज भुगतान को निकाल दिया जाता है, इससे अगर अधिक हो रही हैं तो इसे हम प्राथमिक अतिरिक्त कहते हैं, यानी प्राइमरी सरप्लस के नाम से जानते हैं। ये भी सत्तानवे अट्ठानवे के बजट से इस्तेमाल हो रहा है शब्द। इसके माध्यम से सरकार को अपने राजस्व और पूंजीगत व्ययों को समायोजित करने में भी सहायता मिलती है, यानी सरकार के जो भी राजस्व व्यय हैं या पूंजीगत व्यय हैं तो उनको समायोजित कर पाती है। सरकार को पता होता है कि हमें कितना खर्च करना है, हमारे पास कितनी अतिरिक्त पूंजी है और उसका उपयोग कितना हम कर पाएंगे। अन्य राजकोषीय पहलुओं को समझने में भी इससे काफ़ी मदद मिलती है, जैसे कर के आधार की स्थिति क्या होगी, यानी मान लीजिए सरकार का सरप्लस ज़्यादा है तो सरकार क्या करेगी, करों वगैरह में छूट दे देगी, कर बढ़ाएगी नहीं। ऋण जीडीपी अनुपात कितना है आपका, कर अनुपालन की स्थिति कैसी है, सरकार की राजकोषीय सामर्थ्य कितनी है, ये सारे अनुमान जो है हमें इस प्राथमिक अतिरिक्त से हमें मिल जाते हैं। अगली आपकी जो है यहाँ पर अवधारणा है आपकी मौद्रीकृत घाटा, मोनेटाइज्ड डेफिसिट। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये आपका कई बार प्रीलिम्स में भी पूछा गया है, मौद्रीकृत घाटा क्या होता है। और मौद्रीकृत घाटा के बारे में अगर आपने पढ़ा होगा शायद, अगर आप दृष्टि मैगजीन जो आती है हर मंथ, उसमें हर बार ये आर्टिकल कहीं ना कहीं महीने में दो तीन बार या मतलब तीन चार महीने के अंतराल पर ये रिपीट हो जाता है कि मौद्रीकृत घाटा हमारा इतना देखा गया, ये ऐसा देखा गया, इस तरह की अवधारणा रिपीट होती रहती है वहाँ पर। तो आपको ब्रीफ में पढ़ने को भी मिलता होगा कि ये मौद्रीकृत घाटा क्या होता है। तो राजकोषीय घाटे का वह भाग जिसकी आपूर्ति सरकार को आरबीआई द्वारा की गई कर्ज के रूप में, उसे हम मौद्रीकृत घाटा कहा जाता है। जैसा कि हम लोग जानते हैं 2015 से ऑफिशियली एक यहाँ पर जो है एग्रीमेंट साइन हुआ है भारत सरकार का आरबीआई के साथ, और तब से जो आपकी मुद्रास्फीति है, या हम ये कह सकते हैं जो भी मौद्रिक नीति है, उसको नियंत्रित करने का काम कौन कर रहा है, आरबीआई कर रहा है ऑफिशियली। वैसे हालांकि सत्तर के दशक से ही आरबीआई को ये जिम्मा सौंप दिया गया है, लेकिन 2015 में सरकार ने थोड़े और स्ट्रिक्ट प्रावधान कर दिए, कड़े प्रावधान कर दिए, और अब और सारे मतलब बहुत सारी बातें कह दी कि आपको ये करना ही करना है, इस तरह से इस परास के भीतर आपको मुद्रास्फीति को रखना ही रखना है। तो यहाँ पर क्या होता है, कई बार क्या होता है कि राजकोषीय घाटा सरकार का ज़्यादा होता है, राजकोषीय घाटा को पूर्ति करने के लिए सरकार क्या करती है, आरबीआई से लोन लेती है, कर्ज लेती है, कर्ज के रूप में लोन लेती है। तो ऐसे करके कहने का मतलब ये है कि ये जो लोन सरकार को दिया गया है आरबीआई के द्वारा, ये इसे मौद्रीकृत घाटा कहा जाता है। ये अवधारणा भी आपकी 97 98 से उपयोग में लाई जा रही है, शब्द की अवधारणा।
किसी वित्त वर्ष के लिए इसे मात्रात्मक या फिर सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में दर्शाया जाता है, यानी मौद्रिक घाटा भी यहाँ पर मात्रात्मक रूप में या फिर जीडीपी के रूप में इसे प्रतिशत के रूप में इसे दर्शाया जाता है। अपने व्ययों के वित्त पोषण के लिए भारत सरकार द्वारा छोटी और दीर्घ अवधि के ऋण लिए जाते हैं, यानी कि सरकार को मान लीजिए जो तमाम तरह की भुगतान करने होते हैं, तमाम तरह के दिक्कतें जो आती हैं अपनी, तो उन दिक्कतों को पूरा करने के लिए सरकार क्या करती है, या तो शॉर्ट टर्म के लिए या फिर लॉन्ग टर्म के लिए लोन लेती है। ऋणों की प्राप्ति के लिए सरकार द्वारा लघु अवधि के जो है ट्रेजरी बिल्स, ध्यान देने वाली बात यह है कि जो सरकार ऋण प्राप्त करना चाहती है उसके लिए क्या करती है, ट्रेजरी बिल जारी करती है, या फिर दीर्घ अवधि के जी सेक्स, यानी कि दीर्घ अवधि का एक जो है आप कह सकते हैं एक बॉन्ड, यानी कि यानी एक अनुबंध टाइप होता है, एक पत्र टाइप होता है, इसके बारे में पहले चर्चा कर चुके हैं। ट्रेजरी बिल्स दीर्घ अवधि के जो है आपके जो है प्रतिभूतियों वाली चैप्टर में चर्चा कर चुके हैं। तो ये जारियां करती है, यानी कि ये प्रतिभूतियां जारी कर की जाती हैं और ये प्रतिभूतियां खास करके वित्तीय बाजार में बेची जाती हैं, यानी कि आरबीआई इन्हें खरीदता है, प्राथमिक खरीदार इनका जो है आरबीआई होता है। तो आरबीआई को इन प्रतिभूतियों की खरीदने की यहाँ पर अनिवार्यता थी, यानी ये सरकारी जो प्रतिभूतियां इनको कौन खरीदेगा, आरबीआई खरीदेगा। मतलब क्या होता है कि प्रतिभूति का मतलब मैं बार बार कह रहा हूँ, प्रतिभूति एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिस पर वो वैल्यू लिख दी जाती है और सरकार उसकी जिम्मेदारी लेती है, तो प्रतिभूति हो गया, सिक्योरिटी हो गई, यानी इसमें कंफ्यूजन नहीं होने की बात नहीं है। यानी एक तो चीज़ होती है मौत, यानी भौतिक रूप में होती है, यानी मान लीजिए आपके पास सोना है, गोल्ड है, वो भौतिक रूप में आपको दिख रहा है कि भाई सोना है, हम इसका इतना भाव लगाएंगे और हमें ये मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो लेन देन हो रहा है, अब सरकार सोना थोड़ी ना देगी कि भाई आप, आप आपका जो हम अपना सोना जो है आरबीआई को ट्रांसफर कर रहे हैं, नहीं, वो एक लिखित रूप में एक आदेश जारी कर देती है, लिखित रूप में एक यहाँ पर एक सिक्योरिटी के रूप में एक पत्र जारी कर देती है, तो उसे प्रतिभूति माना जाता है। तो आई होप आपको प्रतिभूति की जो अवधारणा है अब तक क्लियर हो गई होगी। प्रतिभूति कुछ अलग नहीं है, बस सरकार क्या है, बस सरकार का ठप्पा लग जाता है वहां पर, और ऐसे करके वहां पर सरकार एक जिम्मेदार बन जाती है। तो वही है कि यहाँ पर सरकार जो है यहाँ पर लिख कर दे देती है कि भाई हमने इतना लोन आरबीआई से इस सेशन में प्राप्त किया है, तो वो सरकार जो लिखित में दे रही है आरबीआई को, लिखित में जो अपना पत्र दे रही है, वो यहाँ पर प्रतिभूति माना जाएगा। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में अर्थोपराय अग्रिम यानी बेस एंड मीन्स एडवांसेस की शुरुआत के बाद आरबीआई का ट्रेजरी बिलों का अनिवार्य ग्राहक होना जरूरी नहीं रहा। लेकिन समय के साथ साथ इस अवधारणा में बहुत सारे परिवर्तन किए गए हैं। पहले ऐसा माना जाता था कि भाई जो भी सरकार जो यहाँ पर ट्रेजरी बिल या जी सेक्स जारी कर रही है तो वो मोस्टली आरबीआई खरीदे, उसके यानी जो ये सरकार ने प्रतिभूतियां जारी की हैं उसका खरीदार आरबीआई होना चाहिए। लेकिन समय के साथ इस अवधारणा को खत्म कर दिया गया। वर्ष 2013 से सरकार के लघु अवधि की ऋणों की आवश्यकता की पूर्ति के लिए एक 14 दिवसीय माध्यमिक ट्रेजरी बिल की शुरुआत की गई, जिसका आरबीआई के लिए ग्राहक होना अनिवार्य नहीं है। यानी इसमें भी ये बात साफ साफ कह दी गई कि अब आरबीआई से खरीदे या ना खरीदे, या सरकार बाहर से भी कहीं कह सकते हैं इसके द्वारा पैसा अर्जित कर सकती है।
वर्ष 2007 से शुरू किए गए नए प्रावधान के अंतर्गत आरबीआई के लिए जी सेक्स का ग्राहक होना भी अनिवार्य नहीं है और अब यह भारत सरकार के ऋण कार्यक्रम का सिर्फ प्रबंधन करता है। यानी कि जो जी सेक्स वाली जो लॉन्ग टर्म की प्रतिभूतियां होती थी तो अब जरूरी नहीं है आरबीआई इन्हें खरीदे ही खरीदे, यानी कि बाहर से भी सरकार जो यहाँ पर पैसा जुटा सकती है। हालांकि यहाँ पर इसका जो प्रबंधन है यानी इसका जो मैनेजमेंट है पूरा वो आरबीआई ही देखता है। यानी ये पूरा ऋण कार्यक्रम जो चलाया जाता है सरकार के द्वारा कि भाई हमें पैसा इकट्ठा करने की जरूरत है, तो ये आरबीआई यहाँ पर पैसा इकट्ठा करवाती है भारत सरकार के लिए। चूंकि आरबीआई अब ट्रेजरी बिलों एवं जी सेक्स का प्राथमिक ग्राहक नहीं रहा है, अतः तकनीकी रूप से भारत में मौद्रिक घाटा अब समाप्त हो चुका है। यानी ऑफिशियली अगर हम देखें तो ऑफिशियली क्योंकि अब जब आरबीआई ग्राहक है ही नहीं जब इन प्रतिभूतियों का, तो कहने का मतलब ये है मौद्रिक घाटा खत्म हो जाना चाहिए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। ऐसा इसलिए नहीं हुआ है क्योंकि मौद्रिक घाटा वाली जो अवधारणा है यहाँ पर ये, ये ऑफिशियली खत्म होने के बावजूद भी आरबीआई से ही यहाँ पर पैसा लिया जाता है मोस्टली, और आरबीआई को ही ये जिम्मा सौंपा गया है कि आपको अपने देश में जो मौद्रिक नीति है उसका संचालन करना है, यानी कि वहाँ पर मुद्रास्फीति की जो परास है उस परास से बाहर मुद्रास्फीति नहीं जानी चाहिए। तो कहने का मतलब क्या है कि जो मौद्रिक कृत वाला जो घाटा है इसकी अवधारणा अभी खत्म नहीं हुई है। वास्तविकता ये है कि वैसे तो समाप्त हो गया है, टेक्निकली तो समाप्त कर दिया है गवर्नमेंट ने, लेकिन अभी भी वास्तविकता में ये है हमें मौद्रिक घाटा हर साल देखने को मिलता है और सरकार इसे दर्शाती भी है। यहाँ पर अगली आपकी हेडिंग है बजट घाटा तथा बजट अधिशेष, डेफिसिट एंड सरप्लस बजट। सरकारी बजट की कुल आय यानी राजस्व खाते की आय प्लस पूंजी खाते की आय यदि व्यय से अधिक हो तो यहाँ पर इसे बजट अधिशेष कहते हैं, यानी बजट सरप्लस इसे कहा जाता है। इसी तरह सरकारी बजट का कुल व्यय यानी राजस्व खाते की आय और पूंजी खाते की जो व्यय है ये कुल आय यानी राजस्व खाते की जो आय है या पूंजी खाते की आय इससे अधिक हो तो यहाँ इसे आधिक्य बजट घाटा कहलाता है। यानी साफ साफ कहने का मतलब क्या है कि हमें जो कुल आय जो है हमारी ज़्यादा रहे और हमारा कुल व्यय कम रहे तो हमारा ये बजट अधिशेष माना जाएगा। वहीं हमारी जो कुल व्यय ज़्यादा हो जाए और कुल आय कम हो तो इसे आधिक्य बजट घाटा माना जाएगा। तो आप समझ गए होंगे इसे। अब देखिए ये जो अवधारणा है यहाँ पर इसके बारे में थोड़ा सा हम आपको बता देते हैं ये क्यों बताया गया है। खास करके व्यवहार में अगर आप देखेंगे जो बजट घाटा या बजट अधिशेष वाली स्थिति है तो व्यवहार में दुनिया भर की जो सरकारें हैं वो अधिशेष वाला जो बजट है यानी कि जो बजट अधिशेष वाली जो अवधारणा है इसका प्रयोग नहीं करती हैं, ये पेश नहीं करती हैं। क्यों? क्योंकि कोई भी अर्थव्यवस्था हो आपकी, चाहे विकसित देश की अर्थव्यवस्था हो या विकासशील देश की अर्थव्यवस्था हो, उसमें आमूलचूल सुधार, आमूलचूल परिवर्तन और समय समय पर वहाँ पर सुधारों की मांग बनी रहती है। तो कोई भी अर्थव्यवस्था बिल्कुल ये नहीं कर सकती है कि हमें व्यय करना ही नहीं पड़ेगा, भाई हर किसी अर्थव्यवस्था में करना पड़ेगा। और हम ये भी पीछे पड़ चुके हैं कि जितनी ज़्यादा डेवलप्ड अर्थव्यवस्था होगी उसमें व्यय की ज़्यादा डिमांड रहेगी, यानी कि जितना ज़्यादा देश संपन्न होगा उसमें व्यय की, खर्चों की ज़्यादा डिमांड की जाएगी, कम डिमांड नहीं की जाएगी। यानी जो लोग ये सोचते हैं कि कोई देश विकसित बन गया है वहाँ पर सरकार को खर्चा नहीं करना पड़ेगा, बचत होगी, नहीं, ऐसा नहीं है। ज़्यादा विकास हमारे लिए ज़्यादा जो है इन्वेस्टमेंट की भी डिमांड करता है। तो ये बात भी हम पहले क्लियर कर चुके हैं। इसलिए हमेशा से आप देखेंगे कि यहाँ पर जो अधिक बजट यानी कि जो बजट अधिशेष वाली अवधारणा कभी पेश नहीं की जाती है और भारत में केंद्र सरकार के बजट को भी यानी एक बार भी अधिशेष बजट के रूप में पेश नहीं किया गया है अब तक, ये बताया गया है आपके चैप्टर में। अगली आपकी हेडिंग है घाटे का वित्त पोषण, यानी डेफिसिट फाइनेंसिंग। देखिए कोई भी सरकार हो वो कोशिश यही लगातार करती है, इस गठजोड़ में रहती है, कैसे भी करके जो राजस्व घाटा हुआ है उसकी आपूर्ति की जाए, उसको पूरा किया जाए। क्योंकि अगर घाटे की पूर्ति नहीं होगी और घाटा लगातार हमारा बढ़ता चला जाएगा तो यकीन मानिए एक दिन इकोनॉमिक क्राइसिस भी आ सकता है। तो यह सरकार के द्वारा बजट घाटे के लिए की गई वित्त प्रबंधन की एक प्रक्रिया है वास्तव में। और इस प्रक्रिया में सरकार को यह पूर्व ही मालूम होता है कि उसका कुल व्यय कुल प्राप्ति से अधिक होगा तथा वह ऐसी नीतियों का निर्धारण करती है जिससे इस घाटे को वहन किया जा सके। इसका पहली बार उपयोग कहाँ किया गया था? नहीं, नाइनटीन थर्टी के दशक में यूएसए यानी अमेरिका में लोक वित्त के क्षेत्र में किया गया था। आपको याद होगा उन्नीस सौ उनतीस की जब महामंदी आई थी तो महामंदी के दौर में इस तरह के जो प्रावधान है वो इस्तेमाल किए जाने लगे थे, क्योंकि महामंदी का खौफ पूरी दुनिया पर था, पूरी दुनिया में महामंदी छा गई थी। उन्नीस सौ उनतीस की सबसे बड़ी इतिहास की महामंदी मानी जाती है। तो उस समय जो है यहाँ पर आप देखेंगे सरकार का हस्तक्षेप यानी खास करके राज्य का हस्तक्षेप अर्थव्यवस्था में यहाँ पे माना गया था कि राज्य का हस्तक्षेप होना चाहिए ताकि भविष्य में हम किसी भी तरह की समस्या से निपट सकें। तो वहाँ पर इस अवधारणा का प्रयोग किया गया था और बाद में इससे प्रेरित होकर यूरोपीय देशों ने भी यहाँ पर इस कार्यक्रम को अपनाया है। भारत में भी इस कार्यक्रम को बाद में अपनाया गया है घाटे का वित्त पोषण करने के लिए। तो भारत ने घाटे की वित्त व्यवस्था में अपने हाथ उन्नीस सौ उनहत्तर में यहाँ पे आजमाए हैं और उन्नीस सौ सत्तर से हमारे यहाँ एक नियमित कार्यक्रम ये बन गया है। तब तक जब तक कि यह निराधार और अतार्किक नहीं हो गया और तुरंत सुधार की मांग नहीं करने लगा। यानी हमारे यहाँ जोर शोर से ये कार्यक्रम जो है घाटे का वित्त पोषण करने के लिए चलाया गया है, लेकिन कब तक चला है? जब तक ये फ्लॉप ना हो गया है। फ्लॉप होने के कगार पे जब पहुंच गया तब मांगा माना जाने लगा है कि इसमें अब रिफॉर्म की जरूरत है, फिर से इसमें जो इसमें फिर से सुधार करने की जरूरत है ताकि जो घाटे का वित्त पोषण है वो हो पाए। घाटे के वित्त पोषण की आवश्यकता क्यों है, यानी नीड ऑफ डेफिसिट फाइनेंसिंग, यानी हम क्यों करना चाहते हैं घाटे का वित्त पोषण करने का आवश्यकता क्यों, जरूरत क्यों है? इसकी आवश्यकता तब होती है जब सरकार को किसी निर्धारित अवधि में विकास हेतु उपार्जन से अधिक खर्च करने की आवश्यकता होती है। ऑब्वियस सी बात है, हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, यानी कि जो कहते नहीं है ज़्यादा ग्रोथ जो होती है, ज़्यादा विकास जो होता है वो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की भी डिमांड करता है। यानी कि आप अगर अपेक्षा लगा के बैठ रहे हैं कि आने वाले समय में हमारी इकोनॉमी फाइव ट्रिलियन पहुंच जाएगी, तो फाइव ट्रिलियन के लिए आपको एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना पड़ेगा, ऐसी हवा में नहीं बन जाएगी, आपको करों में भी छूट देनी पड़ेगी, आपको जो, जो आपका एमएसएमई वाला जो सेक्टर है उसको भी ग्रो करना पड़ेगा, उसको भी उसका विकास करना पड़ेगा, तमाम जो दरें हैं दरों में छूट देनी पड़ेगी, तब ऐसे हो पाएगी। ऐसे नहीं हो पाएगी हमने कह दिया और हो गई, नहीं। तो यहाँ पर हमेशा ध्यान रखना, जितनी ज़्यादा हम अगर अर्थव्यवस्था को आगे दौड़ाना चाहेंगे तो उसमें उतना ही ज़्यादा निवेश की आवश्यकता भी होगी। तो यहाँ पर साफ साफ वही लिखा गया है कि, कि जब सरकार को किसी निर्धारित अवधि में विकास हेतु उपार्जन से अधिक खर्च करने की आवश्यकता होती है और विकास होने के बाद आय से अधिक खर्च किए गए पैसों की प्रतिपूर्ति की जाती है। तो यही सोच इसका आधार है। यानी हमें मालूम है कि अगर हम अभी इसमें अच्छा खासा पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आने वाले पाँच साल बाद हमें इसका अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा। तो ऐसे करके हम क्या करते हैं, अभी जो है तत्काल रूप में, यानी अभी आपका चालू वित्त वर्ष में उसमें लगातार इन्वेस्ट करने लगते हैं, यानी खर्च करना स्टार्ट कर देते हैं। क्योंकि हमें मालूम है कि भाई 2025 तक जब हमारी फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी मिल जाए, बन जाएगी तो ऑब्वियसली बात है हमारी जीडीपी में भी सुधार आएगा, प्रति व्यक्ति आमदनी भी बढ़ेगी, देश की जो आर्थिक स्थिति है उसमें भी सुधार आएगा, हमारा रुपया भी मजबूत होगा। तो हम क्या कर रहे हैं, अभी जोर शोर से इस पर खर्च कर रहे हैं, तो इस वजह से हमारा जो है यहाँ पर घाटा हो रहा है। 1930 के दशक में पहली बार संयुक्त राज्य अमेरिका ने इस प्रकार की नीति को आजमाया और उसके तुरंत बाद पश्चिमी यूरोप एवं उत्तर अमेरिकी सरकारों ने इस नीति का अनुसरण किया और इस नीति के द्वारा ही विश्व के विकसित देश उन्नीस सौ उनतीस की आर्थिक मंदी से उभर पाए हैं। 1960 के दशक में यह अवधारणा हमारे यहाँ भी काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हुई है, यानी खास करके हमने यहाँ पर आप देखेंगे भारत ने वित्तीय अभाव की नीति को उन्नीस सौ उनहत्तर में आजमाया है और सत्तर के दशक से हमारी ये कह सकते हैं हमारी हर बजट की एक अहम नीति बन गई है, अनिवार्य नीति बन गई है। बात करते हैं यहाँ पर घाटे के वित्त पोषण के साधन कौन कौन से हैं, यानी मीन्स ऑफ डेफिसिट फाइनेंसिंग, यानी कौन कौन से साधन हैं जिनके जरिए हम यहाँ पर घाटे का वित्त पोषण करते हैं। जब वित्तीय अभाव की नीति लोक वित्त के क्षेत्र में विश्व भर में एक स्थापित प्रक्रिया बन गई तो समय के साथ साथ इसके साधन भी विकसित होने लगे जिसके जरिए घाटे की भरपाई की जाती है। सबसे पहला है विदेशी सहायता, एक्सटर्नल एड्स। देखिए यहाँ पर एक्सटर्नल एड्स जो है आपका जो है ये डिपेंड करता है आपकी जो भी डिप्लोमेटिक संबंध हैं, यानी डिप्लोमेटिक जो भी आपके कूटनीतिक या राजनीतिक संबंध अन्य देशों के साथ हैं, इस पर डिपेंड करता है। जैसे मान लीजिए शुरुआत के समय में जब हमारा देश आज़ाद हुआ ही हुआ था तो हमारे संबंध इतने ज़्यादा मधुर नहीं बन पाए थे। फिर धीरे धीरे करके हमने रसिया वगैरह से अपने संबंधों को जो थोड़ा और क्लोज किया है तो हमें वहाँ से जो आर्थिक सहायता मिलना स्टार्ट हो गई है। पहली बात यह है कि जो आपको जो अनुदान मिलता है, विदेशी सहायता दी जाती है, कोशिश यही की जाती है विदेशी संस्थानों के द्वारा या विदेशी सरकारों के द्वारा कि इस पर बहुत कम, बहुत हद से ज़्यादा कम जो है यहाँ पर ब्याज वसूला जाए। और कभी-कभी क्या होता है, ये मुफ्त में भी दिया जाता है कि भाई हम पाँच साल के लिए भारत को फ्री में पैसा प्रोवाइड कर पा रहे हैं। तो ये यहाँ पर दोनों ही उद्देश्य होते हैं। हमें जो है विदेशों से शुरुआत में आप देखेंगे देश आज़ाद होने के बाद, क्योंकि हमारे जो भी नेता थे, जो जवाहरलाल नेहरू जी थे, उन्होंने लगातार प्रयास किए हैं अंतर्राष्ट्रीय जो संबंध है उसमें भारत एक नई दिशा में आगे बढ़े, भारत जो है एक नया कीर्तिमान स्थापित करे, तो उसमें सफलता भी पाई है। यानी आप देखेंगे, आप अगर मुझे रेगुलरली फॉलो करते हैं, मैंने आपको बताया भी है क्लास टेंथ की जब हिस्ट्री चल रही थी तो मैंने आपको पढ़ाया भी था कि किस तरह से हमने अपने संबंध मधुर किए, हमने अपनी जो निर्भरता अमेरिका के ऊपर थी, अमेरिका के ऊपर से निर्भरता को कम कैसे किया है, वो पूरी प्रक्रिया मैंने समझाई है। तो विदेशी सहायता में हमारे व्यवहार पर, यानी हमारे देश की कूटनीति, हमारे जो भी राजनीतिक संबंध है उस पर डिपेंड करती है। बात करते हैं 1975 के दशक की। 1975 में जब आपका पहला जो आपका परमाणु परीक्षण हुआ था, तो उस दौर में कुछ देश जो थे, यानी जो परमाणु संपन्न देश थे, वो हमसे थोड़े रुष्ट हो गए थे। उन्हें लगने लगा था अगर भारत कहीं परमाणु शक्ति संपन्न देश बन गया तो हो सकता है आने वाले दिनों में हमारे लिए खतरा उत्पन्न हो जाए। तो उस 75 के बाद में कुछ सालों तक हमें विदेशी सहायता नहीं दी गई है, सारे देश हमसे नाराज हो गए हैं। लेकिन फिर भी उसके बाद भारत ने जैसे जैसे अपने संबंध फिर से मधुर स्थापित किए हैं और हमें ये सहायता मिलना फिर से स्टार्ट हो गया है।
विदेशी ऋण, एक्सटर्नल बोरोइंग्स, ये बात आप जानते ही होंगे। एक्सटर्नल बोरोइंग्स का मतलब क्या होता है कि विदेशी ऋण जो होते हैं विदेशी बैंकों से, विदेशी संस्थानों से लिए जाते हैं। यद्यपि विदेशी ऋण को देश की संप्रभु निर्णय लेने की प्रक्रिया पर हस्तक्षेप माना जाता है, बिल्कुल सही बात है कि अगर हमारे पास हद से ज़्यादा हमारे ऊपर विदेशी लोन हो जाएगा तो क्या होगा, कोई भी विदेशी सरकार होगी वो हम पे जो भी दबाव डालेगी हमें हमें उसको मानना पड़ेगा, यानी हमारी संप्रभुता का कहीं ना कहीं खंडन होगा इससे। लेकिन इसके अपने फायदे भी हैं और यह आंतरिक ऋण से दो कारणों से बेहतर माना जाता है, यानी इसके अपने फायदे भी हैं, ऐसा नहीं नुकसान ही हो, फायदे भी हैं, बशर्ते संतुलन होना चाहिए। यानी जो भी हम एक्सटर्नल जो बोरोइंग ले रहे हैं, यानी कि जो विदेशी ऋण ले रहे हैं, उसमें एक संतुलन होना चाहिए। पहली बात फायदेमंद क्या है, विदेशी ऋण विदेशी मुद्रा के रूप में आता है, जिससे सरकारी खर्च को अतिरिक्त फायदा होता है। बिल्कुल सही बात है, यानी विदेशी ऋण या विदेशी मुद्रा के रूप में आएगा तो हमारा जो भुगतान संतुलन है उसको पुनः सही करने में मदद मिलती है। जैसे आपको पता होगा 1990 के दशक में जो हमने सुधार किए हैं और सुधारों के समय दिक्कत भई थी, हमारे यहाँ जो बीओपी वाला जो सिस्टम है, बैलेंस ऑफ पेमेंट है, वो व्यवस्था पूरी तरह से हमारे यहाँ ठप पड़ गई, चरमरा गई थी। तब हमें आईएमएफ से हमें मदद लेनी पड़ी है और आईएमएफ की मदद के उपरांत हम यहाँ पर जो भी अपना तेल वगैरह का भुगतान है वो हम कर पाए हैं। इसके अलावा यह क्राउडिंग आउट प्रभाव के कारण भी एक बेहतर माना जाता है। क्राउडिंग आउट का मतलब क्या होता है, देखिए देश के भीतर जो भी आपके संस्थान हैं, यानी सरकारी बैंक सही या और आपके निजी क्षेत्र के बैंक सही, अगर मान लीजिए इन सब का प्रॉफिट सरकार ही निकाल लेगी, यानी इन सब का प्रॉफिट सरकार निकाल लेगी, तो सोचने वाली बात यह है कि जो देश के भीतर मौजूद आम जनता है, उद्योगपति हैं, वो कहाँ लोन लोन लेने जाएंगे। भाई बिजनेसमैन वगैरह हैं, उद्योग धंधे चलाने वाले, वो लोन लोन लेने कहाँ जाएंगे। अगर सरकार एसबीआई का, सभी इतनी प्रमुख बैंक हैं, इनका पैसा खुद ही यूज करने लग जाए, खुद ही इनसे लोन ले ले, तो बाद बाकी छोटे मोटे लोग कहाँ जाएंगे, वो तो मर जाएंगे, विकास हमारा बिल्कुल ऋणात्मक पहुंच जाएगा। तो इस वजह से सरकार क्या करती है, ये छोटे संस्थानों से, यानी अपने देश के भीतर के संस्थानों से एक लिमिटेड मात्रा में लोन लेती है। क्यों? अगर सरकारी सारा पैसा इनका लोन के रूप में ले लेगी तो वास्तविकता यही है कि आम आदमी को फिर क्या मिलेगा। तो यहाँ पर ये इसे क्राउडिंग आउट कहते हैं, इसे क्राउडिंग आउट इफेक्ट के रूप में जाना जाता है, क्योंकि सरकार यदि विदेश के बैंकों से ऋण लेगी तो अन्य निवेश के लिए कहाँ से ऋण लेंगे। ये, ये भी सही बात है भाई, सरकार के पास तो साधन है, अंतर्राष्ट्रीय रूप से आप लोन ले, ले सकते हैं, लेकिन एक देश के भीतर आम आदमी कहाँ से लेगा, आम आदमी कहाँ जाएगा। तो इसलिए सरकार क्या करती है, बहुत ज़्यादा लोन जो है अपने देश की बैंकों से नहीं निकालती है। भारत सरकार द्वारा वर्ष 2019-20 में अपने ऋणों के एक हिस्से की पूर्ति विदेशी बाजार से करने का प्रस्ताव संघीय बजट 2019-20 में रखा गया है। इसके अलावा सरकार ने ईसीबी वगैरह वाले जो प्रावधान किए हैं, यानी एक्सटर्नल कॉमर्स कॉमर्शियल बोरोइंग वाले प्रावधान भी यहाँ पर किए हैं। अगला है आंतरिक ऋण, यानी इंटरनल बोरोइंग्स, आंतरिक ऋण के बारे में देखेंगे। यदि इस किस्म का ऋण अत्यधिक लिया जाता है तो जनता पर, निजी क्षेत्र के निवेश संभावनाओं पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, वही क्राउडिंग आउट इफेक्ट वाला प्रभाव देखने को मिलता है, और अर्थव्यवस्था पर दोहरा नकारात्मक प्रभाव भी पड़ता है। क्यों क्यों पड़ता है? देखिए सबसे पहली बात यह क्या होती है, सरकार अगर पूरा पैसा अपनी जो भी बैंक है उनका पैसा खुद ही लोन ले लेगी तो जो भी ज़रूरतमंद लोग हैं, जो भी हमारे यहाँ लोग हैं जिनको उद्योग धंधे चलाने के लिए पैसा चाहिए, तो उनके पास पैसा नहीं होगा और ऐसे करके क्या होगा, लो इन्वेस्टमेंट होगा, निम्न निवेश होगा और निम्न निवेश से क्या होगा, निम्न उत्पादन होगा, निम्न उत्पादन से हमारी जो निम्न जीडीपी रहेगी और ऐसे करके निम्न जीडीपी रहेगी तो हमारी जो प्रतिव्यक्ति आय है वो भी कम हो जाएगी और कहीं ना कहीं प्रतिव्यक्ति आय जब कम होगी तो हमारे यहाँ जो डिमांड है, यानी जब लोगों की जेब में पैसा ही नहीं होगा तो लोग खरीदेंगे क्या, तो हमारी डिमांड भी कम होती चली जाएगी और ऐसे करके हम देखेंगे हमारी अर्थव्यवस्था की जो गति है बहुत स्लो हो जाएगी, यानी बहुत ज़्यादा धीमी हो जाएगी। खास करके हम देखेंगे हमारे यहाँ 1960, 70, 80 तक यही वाला माहौल बना रहा था, अर्थव्यवस्था बहुत ज़्यादा धीमी बनी रही थी और ये उसका कारण यही था। आंतरिक ऋण, ऋण पर बहुत ज़्यादा हमारी सरकार जोर दे रही थी, खास करके एलआईसी पर सबसे ज़्यादा था यहाँ पे बोझ था और भी जो आपके सरकारी संस्थान है उन पर बोझ था। तो इस वजह से यहाँ पर आप देखेंगे हमारी अर्थव्यवस्था की जो गति है बहुत धीमी बनी रही है। अगली बात निकल कर आती है मुद्रा छाप कर, प्रिंटिंग करेंसी। देखिए, एक आपकी अभ्यर्थी ने मुझे कमेंट किया और कमेंट मैं चाहता भी हूँ आप समय के साथ साथ कमेंट किया करें। मैं तो मेरा मानना ये है कि जो भी लेक्चर होता है उसी दिन कमेंट कर दें तो और अच्छी बात है। मैं अगले वाले इससे संबंधित जो वीडियो आता है तो समझा भी दिया करूँगा। तो हालांकि इसमें पूछ भी लिया गया है, तो उन्होंने पूछा था कि सर ये बताइए कि जब सरकार असीमित पैसा छाप सकती है तो हम क्यों ऐसा नहीं करते हैं कि असीमित पैसा छाप लें और पैसा छाप के हम क्या करें, हम अपना जो ज़रूरतें खुद ही पूरी कर लें। अच्छी बात है। ठीक है, पहली बात यह है कि जो मुद्रा आप छापेंगे आपकी मुद्रा का एक मूल्य भी होना चाहिए और जो मूल्य आप हमने देखा था उत्प्लावित जो दर होती है, हमारी फ्लोटिंग रेट्स होता है, उसके जरिए तय होता है कि भाई भारतीय मुद्रा कहाँ पर आकर ठहर रही है। मान लीजिए हमारा विदेशों में व्यापार ही नहीं है, हमारा विदेशों के साथ कोई कॉन्टैक्ट ही नहीं है, हमारा जो भी हमारा आयात निर्यात ही ढंग से नहीं हो रहा है और हम लगातार अपनी मुद्रा जो है छापते जा रहे हैं छापते जा रहे हैं, तो क्या होगा, हमारी मुद्रा एकदम रद्दी के भाव चली जाएगी, हमारी मुद्रा का कोई मूल्य ही नहीं रह जाएगा और अपनी मुद्रा जो होगी ना वो अपनी साख खो देगी। जैसे कि आपने देखा जर्मनी के साथ हुआ, जर्मनी में मुद्रा क्या होती थी, कौड़ी के बाद, यानी कि वहां पर लेने को तैयार ही नहीं थी, इतने सस्ते नोट हो गए थे, उसकी कोई मूल्य ही नहीं रह गया था। तो ये भी एक इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो सरकार यहाँ पर वही चीज़ ध्यान में रखती है, सरकार उतना ही पैसा यहाँ पर आप छापती है, प्रिंट करती है, जितना जो है अंतर्राष्ट्रीय जो भी उत्प्लावित मुद्रा दर है उसके साथ सामंजस्य बैठाया जा सके। अगर सरकार हद से ज़्यादा पैसा छाप देगी तो यकीन मानिए जो मुद्रा की वैल्यू है वो गिरती चली जाएगी। तो यहाँ बताया गया यह वित्तीय घाटे को कम करने का एक अंतिम हथियार है, लेकिन इस साधन की विकलांगता यहाँ पर यह है कि मुद्रा की सरकार इसके द्वारा वह व्यय नहीं कर सकती है जिसे विदेशी मुद्रा से किया जाना है। यानी सबसे बड़ी तो विकलांगता यही है। पहली बात, जो भी मुद्रा छाप रहे हैं अगर वो अपनी साख खो चुकी है, अपना मूल्य खो चुकी है, तो आप उसके जरिए विदेशी भुगतान नहीं कर पाएंगे। दूसरी बात यहाँ पर वही निकल कर आती है कि लगातार आप अगर मुद्रा छापे जा रहे हैं छापे जा रहे हैं तो एक स्थिति यहाँ पर मुद्रा स्फीति की भी बन सकती है। हद से ज़्यादा मुद्रा आपके जनता में प्रचलित हो जाएगी तो क्या होगा, मुद्रास्फीति आ जाएगी, या तो वही होगा एकदम जीडीपी आपकी निगेटिव में चली जाएगी, यानी मुद्रास्फीति एकदम गिर जाएगी, या एकदम उछाल देखने को मिलेगा। दोनों ही प्रभाव यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। तो इस वजह से सरकार जो होती है हर चीज़ बैलेंस में करके चलती है। आपने देखा होगा अभी मार्केट से 2000 का नोट गायब हो गया है, बिल्कुल 2000 का नोट आपको नहीं देखने को मिलेगा, बिल्कुल नहीं देखने को, अपने प्रचलन में ही नहीं है। तो सरकार जो 2000 का नोट कम कर रही है उसकी जगह 1000 का नोट लाने की बात चल रही है। सरकार पूरा बैलेंस बना के चलती है, यानी हद से ज़्यादा अगर नोट भी हो जाएंगे आपके भारत में, हद से ज़्यादा नोटों का प्रचलन भी हो जाएगा तो भी एक मुद्रास्फीति की स्थिति क्रिएट हो जाएगी। तो सरकार को सामंजस्य उठा बिठाना पड़ता है, यानी इतना ज़्यादा नोट अगर हो जाए, इतना ज़्यादा नोट हो जाए तो उनका कोई मूल्य ही नहीं रह जाएगा, उनकी कोई साख ही नहीं रह जाएगी, लोग, लोगों का विश्वास वो खो बैठेंगे। और देखिए इस चीज़ की बात, इस चीज़ की चर्चा मैंने आपकी जो इकोनॉमी स्टार्ट हुई थी उसी समय चैप्टर 2 या 3 में ये टॉपिक आया था कि हम हद से ज़्यादा मुद्रा क्यों नहीं छाप सकते हैं, तो वहाँ भी मैंने क्लियर किया था। तो I hope आपके माइंड में क्लियर हो गया होगा ये वाला। अब बात करते हैं राजकोषीय घाटे के संघटक, कंपोजिशन ऑफ फिस्कल डेफिसिट, कौन कौन से संघटक हैं राजकोषीय घाटे के। तो अक्सर आपके जो जॉन मेनार्ड कीन्स हैं, जे एम कीन्स, जिन्होंने समष्टि अर्थशास्त्र की रचना की है और ये माना है इन्होंने, सबसे पहले इन्होंने ही सुझाव दिया है कि अर्थव्यवस्था को पूरी तरह से बाजार के अधीन ना छोड़ा जाए, अर्थव्यवस्था पर जो है राज्य का नियंत्रण होना आवश्यक है। तो वित्तीय अभाव के लिए जे एम कीन्स यानी जॉन मेनार्ड कीन्स की अवधारणा को सामान्यतः सभी तीसरे विश्व की अर्थव्यवस्थाओं ने अपनाया। तीसरे विश्व की अर्थव्यवस्था मतलब जो आपके, आपके भारत के साथ जो भी देश आज़ाद हुए हैं उन्होंने इसे अपनाया है, लेकिन उसके पूर्ण अर्थों पर अमल नहीं किया गया। वास्तविकता यह है कि जो भी यहाँ पर जॉन मेनार्ड कीन्स ने जो जो सुझाव दिए थे वो पूरी तरह से लोगों ने, किसी ने नहीं अपनाए हैं, सबने अपने अपने अकॉर्डिंग अपनाए हैं। और यह अवधारणा इस बात पर आधारित थी कि कोई अर्थव्यवस्था क्यों राजकोषीय घाटे, घाटे का कदम उठाना चाहती है। यानी यहाँ पर यह सोचने पर विचार किया गया था जॉन मेनार्ड कीन्स के विचारों में कि वास्तविकता क्या है कि राजकोषीय घाटा हो क्यों रहा है, और राजकोषीय घाटा हो रहा है तो उसका, उसके लिए कदम क्यों उठाना चाह रही है सरकार, उसको कम क्यों करना चाह रही है, या फिर राजकोषीय घाटा करना ही क्यों चाह रही है, ये सवाल उठाए जाने लगे। तो सरकार के राजस्व और पूंजीगत व्यय में निम्नलिखित बनावट का यहाँ पर सुझाव दिया गया, यानी राजकोषीय घाटे को संतुलित करने के लिए, यानी इस जो ये प्रश्न है इसको समझने के लिए राजकोषीय घाटे की बनावट संगठन का आकलन बहुत आवश्यक है। तो यहाँ पर हम वो आकलन यहाँ पर देख सकते हैं। अधिशेष राजस्व बजट या फिर शून्य राजस्व बजट के साथ व्यय के साथ राजकोषीय घाटा सबसे बेहतर संयोजन है। यानी अधिशेष राजस्व बजट का मतलब क्या है कि आपका जो भी राजस्व प्राप्त हो रहा है वो जो है प्लस में रहे, यानी सरप्लस की स्थिति में रहे, माइनस में ना रहे, और शून्य राजस्व व्यय, और ये स्थिति रहे कि हमारे यहाँ एक कम से कम हमें व्यय राजस्व के रूप में व्यय करना पड़े, तो ये हमारे यहाँ अच्छी नीति मानी जाएगी। यानी और ये वित्तीय अभाव की नीति के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त भी माना जाएगा ये, ये सिचुएशन। दूसरी बात, निम्न राजस्व व्यय हो हमारा, यानी जो हमारा जो खर्चा राजस्व से होना है वो बहुत कम हो, और अधिक पूंजी व्यय के लिए घाटे की आवश्यकता इसके लिए दूसरा विकल्प है। यानी कि बात यह है कि यहाँ पर अगर आप देखें कि जो आपका राजस्व व्यय है वो कम हो, क्योंकि राजस्व व्यय से सरकार को कोई उत्पादन नहीं मिलता है, कोई उत्पादनकारी व्यय नहीं होता है, बल्कि ये उपभोग, इसकी प्रकृति अपने आप में उपभोगात्मक होती है। यानी कि राजस्व व्यय के बारे में पहले चर्चा कर चुके हैं हम चैप्टर की स्टार्टिंग में कि राजस्व व्यय आपके उपभोगात्मक होता है, जबकि पूंजीगत व्यय जो होता है उत्पादनकारी होता है। यानी मान लीजिए सरकार जो आपके उपक्रमों वगैरह को स्थापित करवा रही है, सरकार जो आपके तमाम तरह की फैक्ट्री उद्योग धंधों को स्थापित करने के लिए कदम उठवा रही है, तो ये सरकार का पूंजी व्यय है, क्योंकि मालूम है भविष्य में इससे क्या होगा, कहीं ना कहीं आपकी इकोनॉमी बूस्ट करेगी। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि निम्न राजस्व व्यय और अधिक पूंजी व्यय के लिए घाटे की आवश्यकता इसके लिए दूसरा विकल्प है। एक अंतिम स्थिति ऐसी हो सकती है जब वित्तीय अभाव को कम करने की नीति का मुख्य भाग राजस्व व्यय की पूर्ति करना तथा एक लघु भाग पूंजी व्यय के लिए होता है। यानी कि स्थिति यहाँ पर यह भी निकल के आ जाती है कि या तो या यहाँ पर यह देखने को मिलेगा कि वित्तीय अभाव को कम करने के लिए राजस्व व्यय की पूर्ति करनी है, या फिर एक लघु भाग पूंजी व्यय के लिए हमने रख लिया है और घाटे का पूरा पैसा हम राजस्व व्यय में हम जा सकता है, या फिर इससे भी ज़्यादा बुरी कंडीशन भी हमारे यहाँ आ सकती है। हालांकि भारत में हमने किस तरह से जो फिस्कल डेफिसिट है उसको कंट्रोल कैसे किया है, तो भारत में घाटे की जो वित्त व्यवस्था के पीछे बेहतर कारण क्या रहा है, कम गैर योजनागत खर्च और उच्च योजनागत खर्च। यानी खास करके हमारी जो फाइव ईयर एक्शन प्लान थे उसमें हमने गैर योजनागत खर्च पर इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया, हमने उच्च योजनागत खर्च पर फोकस किया है। हालांकि इस बात की भी आलोचना की जाती है, आपके जो अर्थशास्त्री हैं इस बात की भी आलोचना करते हैं, उनका मानना यह है इससे हमारी जीडीपी का तो विकास हुआ, लेकिन जो प्रति व्यक्ति आमदनी या प्रति व्यक्ति रोजगार की बात करें वो उतना उत्पादन नहीं हो पाया, उतना उपलब्धि नहीं मिल पाई। लेकिन फिर भी अगर हमारी जीडीपी का धीरे धीरे विकास होगा तो आने वाले दिनों में अर्थशास्त्री ये भी मानते हैं कि कहीं ना कहीं अगर भारत में जो आपका आपके यहाँ लगातार जो श्रम बल बढ़ता जा रहा है उसको भी लाभ पहुंचेगा। जीडीपी जैसे जैसे बढ़ेगी, नए नए उपक्रम, नए नए उद्योग धंधे स्थापित होंगे तो भारत में मौजूद विशाल जनसंख्या है उसको भी लाभ पहुंचेगा। तो इसी के साथ आपका जो है पार्ट वन यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए हम लोग बिल्कुल समापन की ओर हैं, तो अब आप अपना हिम्मत या धैर्य मत खोइए। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ जल्द से जल्द इसे समाप्त किया जाए। उसके बाद हम सबसे पहले जो भी हमने डिसाइड किया है उस पर पहले टारगेट करेंगे, उसके बाद नया सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे। तो आई होप आप लोग बने रहिए मेरे साथ। इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।